हेलो दोस्तों, welcome to PW OnlyIAS। कैसे हैं आप सब दोस्तों? आज हम कंटिन्यू करेंगे हमारी जो इकोनॉमी की डिस्कशन है, एंड आज हमारा जो टॉपिक रहेगा वो है chapter number 22, India's foreign exchange and foreign trade. तो समझेंगे इन मुद्दों को। देखो, पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, अगर आपने चैप्टर नंबर 21 नहीं देखा ना तो थोड़ा प्लीज़ उसको देख लीजिएगा, क्योंकि ये दोनों चैप्टर्स ना आपस में लिंक्ड है। एक्सटर्नल सेक्टर के अंतर्गत ये चैप्टर्स आ जाते हैं, तो कहीं ना कहीं दोनों चैप्टर्स का काफ़ी आपस में गहरा रिश्ता है। क्लियर है? चलो स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए हुए कि आखिर हम मुद्दा क्या डिस्कस कर रहे हैं foreign exchange foreign trade की। पहले आप मुझे बताओ, क्या आप लोगों को ओपन इकोनॉमी एंड जो आपकी क्लोज्ड इकोनॉमी होती है, क्या इसके बीच में अंतर पता है? आप बोलोगे सर हाँ बिल्कुल पता है। देखो, जब हम बात करते हैं ओपन इकोनॉमी की, इसका मतलब क्या, जैसे मान लो इंडिया है, अब इंडिया से बहुत सारी गुड्स एंड सर्विसेज होंगी जो इंडिया से आप बाहर भेज सकते हो, जिसको हम क्या बोलते हैं, एक्सपोर्ट करते हो। ऑन द अदर हैंड बहुत सारी चीज़ें आप इंपोर्ट भी करते हो। ऐसी जो इकोनॉमी होती है ना, उसको हम बोलते हैं क्या, open economy. Basically economy where imports and exports are allowed. ठीक है, आई होप आपको इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का मीनिंग पता होगा। इंपोर्ट क्या होता है? इंपोर्ट वो चीज़ होती है जो आप बाहर से मंगवा रहे हो। जैसे मान लो लेट्स से मेरे पास ये आईपैड पड़ा हुआ है यहाँ पे, ठीक है ना। अब मैंने आईपैड लेट्स से यूएसए से मंगाया या चाइना से मंगाया, कहीं से भी, तो मैंने क्या किया, मैंने इसको बाहर से इंपोर्ट किया दूसरे देश से। एक्सपोर्ट क्या होता है, जब आप कोई सामान इंडिया में बनाते हो, उस सामान को इंडिया से बाहर भेजते हो, दूसरी कंट्री में बेचा जाता है उसको, उसको हम एक्सपोर्ट बोल देते हैं। बिल्कुल ठीक बात है सर। तो ऐसी इकॉनमी को हम क्या बोलते हैं, ऐसी इकोनॉमी को हम बोलते हैं अपनी ओपन इकोनॉमी। ठीक है, तो बड़े आराम से आपकी जो गुड्स एंड सर्विसेज हैं उनका मूवमेंट होता है, आपके कैपिटल का मूवमेंट भी हो सकता है। ये सारी चीज़ें हमें ओपन इकोनॉमी के अंदर देखने को मिलती हैं। अब आप लोग बोलोगे सर ओपन इकोनॉमी समझ आ गया, तो कहीं ना कहीं हमें क्लोज्ड इकोनॉमी भी समझ आ गया। बिल्कुल, यहां पर क्या होता है, आपके दूसरे देशों के साथ लिंकेज नहीं होता, यानी कि no economic linkage with the rest of the world.
क्या कहा मैंने कि आपका दुनिया के साथ कोई लिंकेज ही नहीं है, आप कोई सामान अपने देश में बना रहे हो, अपने देश में ही उसको बेच देते हो, कोई सामान बाहर से नहीं आ रहा, इसको बोलते हैं क्लोज्ड इकोनॉमी। कि बाहर के देशों के साथ, दुनिया के साथ आपका कुछ इंटरेक्शन ही नहीं है, इसको बोलते हैं क्या, क्लोज्ड इकोनॉमी। अब कई बार बच्चे मेरे से पूछते हैं सर क्लोज्ड इकोनॉमी का कोई एग्जाम्पल है? देखो एग्जाम्पल समझने से पहले एक चीज़ को इमेजिन करो, दुनिया में ना ऐसा कह देना कि हाँ यार ये पूरी तरह से क्लोज्ड है, वो कुछ नहीं होता, क्योंकि कुछ ना कुछ चीज़ के लिए ना आप बाहर के ऊपर डिपेंडेंट रहते ही हो। आप कितना भी खुद के ऊपर निर्भर बन जाओ, आप बोलोगे सर मैं बाहर के ऊपर बिल्कुल बंद कर दूंगा, बाहर वालों के साथ बिल्कुल बात नहीं करूंगा, पर तब भी कुछ ना कुछ ऐसा हल्का फुल्का रहता ही है जहां पर आप सामने वाली कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट होते हो। तो कंप्लीटली क्लोज्ड इकोनॉमी कहना अपने आप में बहुत ही गलत चीज़ हो जाती है। पर डेफिनेटली कुछ कंट्रीज हमारे सामने ऐसी देखने को मिलती हैं जो दूसरे देशों के साथ ना थोड़ा ऐसा कह लो दूरी बना के रखती हैं, या फिर उतना इंपोर्ट एक्सपोर्ट वहाँ पे नहीं होता। कई लोग जैसे नॉर्थ कोरिया के एग्जाम्पल देते हैं। देखो नॉर्थ कोरिया में बाहर से चीज़ें आती हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, पर कहीं ना कहीं बाकी दूस-, दूसरे देशों के साथ ना उनकी इकोनॉमिक लिंकेज थोड़ी कम है। क्या ये बात क्लियर हुई? तो ऐसी कंट्रीज को हम कह सकते हैं कि वो रिलेटिवली ज़्यादा क्लोज्ड है। तो मेरा कहने का पॉइंट पता क्या है, ऐसा नहीं हम कह सकते कोई इकोनॉमी फुली ओपन है या फुली क्लोज्ड है, ये एक डिग्री की बात होती है। कोई ज़्यादा ओपन होती है, कोई ज़्यादा क्लोज्ड होती है, कोई कहीं ना कहीं बीच में होती है। तो आप कंपैरिजन कर सकते हो कि यार ये वाली इकोनॉमी ज़्यादा ओपन है या ये कम ओपन है, इस तरह से। पर ऐसा कह देना ये कंप्लीटली क्लोज्ड है, ये अपने आप में थोड़ी स्टेटमेंट थोड़ी गलत हो जाती है। क्या ये बात समझ आई? चलो सर ये बात तो समझ आ गई। अब हमें ना एक्चुअली समझना क्या है, हमें ये समझना है कि जब हम बात करते हैं सर ओपन इकोनॉमी की, तो ओपन इकोनॉमी की मदद से हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि कुछ वस्तुएं मेरे यहाँ बन रही हैं, वो आपके यहाँ पहुँच रही हैं, और उल्टा भी वहाँ से पॉसिबल है, वहाँ कुछ बना और यहाँ पे पहुँचा। तो पता क्या होता है, दो देशों के बीच में कहीं ना कहीं ना रिलेशनशिप बिल्ड होने लग जाता है, क्योंकि आप सामान यहाँ से वहाँ भेजते हो, वहाँ का सामान यहाँ आ रहा है, तो रिलेशनशिप बिल्ड हो रहा है। अब आप खुद बताओ, दो लोग आपस में व्यापार कर रहे हैं, इधर से उधर, इधर से इधर ही आ रहा है सामान। ऐसे टाइम के ऊपर क्या दोनों देश ये नहीं सोचेंगे कि आपस में मिलकर ना कुछ एग्रीमेंट कर लेते हैं? कैसा एग्रीमेंट? ऐसा एग्रीमेंट जिसकी मदद से क्या हो, आपका सामान मेरे यहाँ आसानी से पहुंच जाए और मेरा सामान आपके यहाँ पे आसानी से पहुंच जाए। इससे क्या होगा सर, दोनों को फायदा होगा। ऐसा क्यों फायदा? देखो इसलिए होगा क्योंकि अभी क्या हो रहा है, जब कोई लेट से मेरा सामान है वो यहाँ मेरे घर पे बना, जब वो दूसरे देश जाएगा कुछ उसके ऊपर ड्यूटीज वगैरह लगाई जाएंगी, कुछ उसके ऊपर टैरिफ वगैरह लगाया जाएगा, बिल्कुल ठीक बात है, कुछ बैरियर्स हो सकते हैं उसके ऊपर लगे होंगे। ऑन द अदर हैंड जब वहां से सामान बन के मेरे यहाँ आएगा तो सेम चीज मैं भी करूंगा। ट्रेड वॉर आप सुनते होंगे, है कि नहीं? इस तरह की चीजें देखने को मिलती हैं। पर इसमें नुकसान किसका हो रहा है? आप बोलोगे सर दोनों का हो रहा है, इसका भी, इसका भी, मेरा भी और सामने वाले का भी। तो अगर हम साथ में मिलकर कुछ डील कर लें।
तो यहाँ से इधर सामान और इधर का इधर सामान आसानी से जा पाएगा। इस तरह को बोलते हैं कि हमने कुछ एग्रीमेंट कर लिया। तो दरअसल में ना हमारे पास तरह तरह के अलग एग्रीमेंट्स या फिर आपस में कोऑर्डिनेशन हो सकता है। पॉइंट मेरा कहने का वही है कि आपकी और सामने वाली कंट्री के साथ किस तरह की कोऑर्डिनेशन है, उस हिसाब से हमारे पास क्या हमें देखने को मिलते हैं, उस हिसाब से हमें different different types of linkage या फिर इकोनॉमिक इंटीग्रेशन देखने को मिल जाते हैं। तो क्या बोलते हैं इसको? इकोनॉमिक इंटीग्रेशन। सामने वाली कंट्री के साथ आप कितनी बेहतर ढंग से इंटीग्रेट हो चुके हो उसके कुछ लेवल देखने को मिलते हैं। तो एक एक करके ना इनको लेवल्स को हमें पढ़ना है। आप लोगों ने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट कई बार न्यूज़पेपर में सुना होगा, F T A, F T A, वही चीज़ हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। एक्चुअल में इमेजिन करना, जब मान लो कि मैंने सोचा, लेट्स से इंडिया है, इंडिया ने सोचा कि यार इस कंट्री के साथ ना कुछ अच्छे रिश्ते बनाते हैं, थोड़ा सामान हमारा यहाँ पे जाएगा, थोड़ा वहाँ का जाएगा। तो सबसे पहले जो स्टार्टिंग होती है ना, स्टार्टिंग जो फर्स्ट फेज है उसको बोलते हैं पीटीए। फिर पीटीए क्या होता है? PTA is preferential trade agreement. क्या मैंने बोला? मैंने बोला भैया अभी सिर्फ ना आपस में कोऑर्डिनेशन की एक स्टार्टिंग हुई है, बिल्कुल बेसिक लेवल के ऊपर हमने यहाँ पे इसका स्टार्ट किया है। तो फर्स्ट लेवल के ऊपर हमें क्या देखने को मिलता है? प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट। इसके माध्यम से क्या होगा? इसके माध्यम से ये दोनों कंट्रीज आपस में अग्री करेंगी। क्या अग्री करेंगी कि भैया ये जो बैरियर्स होते हैं ना, ट्रेड के जो बैरियर्स होते हैं, इनको कहीं ना कहीं हमें कम करना पड़ेगा। यानी कि जो मुश्किलें आती हैं यहां से सामान एक कंट्री से दूसरे कंट्री भेजने के अंदर, उन मुश्किलों को थोड़ा कम कर दो। मुश्किलें दो दो तरह की हो सकती हैं। एक हो सकता है मुश्किलें कुछ ऐसी हों जहां पर मैंने कुछ सस्ता सामान, मैंने क्या बोला, मैंने सस्ता सामान इंडिया से यूएसए भेजा, पर यूएसए ने उसके ऊपर ड्यूटी लगा दी। अब सामान तो मेरा सस्ता था, मैं तो सोच रहा था यूएसए वाले लोग खरीदेंगे, पर यूएसए ने उसके ऊपर ड्यूटी लगा के उसके दाम बढ़ा दिए। तो नुकसान किसको हुआ? नुकसान इंडिया वालों को हुआ। क्यों? क्योंकि अगर इंडिया का सामान जो हमने नॉर्मल प्राइस के ऊपर भेजा था इधर, वो तो महंगा हो गया अब यहाँ पे यूएसए की ड्यूटी लगाने की वजह से। उससे क्या होगा, हमारे प्रोडक्ट, इंडिया के प्रोडक्ट कोई खरीदेगा नहीं। अगर किसी ने इंडिया के प्रोडक्ट नहीं खरीदे तो नुकसान किसको होगा? सर इंडिया को होगा। तो ये होते हैं इस तरह के टैरिफ बैरियर जिनको बोलते हैं। एक चीज़ और हो सकती है, मान लो इंडिया ने कोई चीज़ भेजी यूएसए के अंदर, पर यूएसए के वहां पे अथॉरिटीज़ ने बोला कि नहीं यार, ये हम जो आप चीज़ भेज, भेज रहे हो ना इधर, ये ठीक नहीं है, इसके हेल्थ इफेक्ट नेगेटिव हो सकते हैं, इसको जब आपने बनाया था तब अच्छे ढंग से नहीं बनाया, आपने इन्वायरमेंट का ध्यान नहीं रखा, या फिर आपने पेस्टिसाइड ज़्यादा छिड़क दिए अपनी एग्रीकल्चर क्रॉप्स के ऊपर। इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं। इनको बोलते हैं कुछ आपके सैनिटरी एंड फाइटोसैनिटरी बैरियर्स। ये एक्चुअली हम ना डब्ल्यूटीओ जब नेक्स्ट चैप्टर के अंदर पढ़ेंगे वहां पर इसको डिस्कस करूंगा। तो ये सारे कुछ बैरियर्स हो सकते हैं।
पर अगर कंट्रीज चाहती हैं कहीं ना कहीं आपस में कोऑर्डिनेशन करना, चाहती हैं आपस में इकोनॉमिक इंटीग्रेशन को इंक्रीज करना, तो वहाँ ज़रूरत क्या होगी कि इस तरह के बैरियर्स हम यहाँ पे कम करें। तो पहला लेवल क्या आएगा, पहला लेवल आ जाएगा आपका जहाँ पर हमें देखने को मिलता है पीटीए, प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट। ठीक है, अब इस पीटीए के अंदर ना एक चीज़ होती है जनरली जिसको हम बोलते हैं क्या, जिसको हम बोलते हैं क्या, पॉजिटिव लिस्ट। समझते हैं कि आखिर ये पॉजिटिव लिस्ट का अर्थ क्या होता है। <clears throat> देखो पॉजिटिव लिस्ट पता क्या होती है, जैसे ये समझो ये क्या है, एक कागज का टुकड़ा, ठीक है। इस कागज के टुकड़े के ऊपर पता क्या होगा, हम ना कुछ प्रोडक्ट्स का नाम लिख देंगे। जैसे मेरे सामने लैपटॉप पड़ा हुआ है, या मेरे सामने आईपैड पड़ा हुआ है, या इधर कुछ मेरे पास चेयर पड़ी हुई है, तो इन लिस्ट का ना नाम लिख देंगे यहाँ पे। हो सकता है 500 आइटम्स का ऐसे मैंने नाम लिख दिया इस लिस्ट के ऊपर। तो जिस भी प्रोडक्ट का नाम इस लिस्ट में होगा उन प्रोडक्ट के लिए हम क्या करेंगे, उस पर्टिकुलर लिस्ट के नामों के लिए हम क्या करेंगे, हम जो ड्यूटीज थी, जो बैरियर्स थे, वो काफ़ी कम कर देंगे। तो यानी कि एक मैंने लिस्ट बनाई, इस लिस्ट के अंदर जो भी नाम आ रहे हैं उस नामों के लिए, उस चीज़ों के लिए मैं क्या करूंगा, मैं बैरियर्स को कम कर दूंगा। मैं जो मुश्किलें आ रही थी उसके ट्रेड के रिगार्डिंग वो कम हो जाएंगी। पहले ड्यूटी ज़्यादा लग रही थी, अब कम ड्यूटी लगाऊंगा। ये होती है पॉजिटिव लिस्ट। क्या मतलब हुआ पॉजिटिव लिस्ट का, उस लिस्ट के अंदर जिस जिसका नाम है ना, उन सबके लिए मैंने यहाँ पे ड्यूटीज कम कर दी। अब आपके दिमाग में आएगा सर कुछ आपने ठीक है 500 नाम यहाँ पर थे, उनके लिए तो आपने ड्यूटी कम कर दी, बाकियों के लिए, बाकियों के लिए नहीं करी। जिसका भी नाम इस लिस्ट में आएगा ना, सिर्फ उसके लिए ही करूंगा, बाकियों के लिए नहीं करूंगा। इसको बोलते हैं पॉजिटिव लिस्ट। क्या ये बात क्लियर हुई? तो ये फर्स्ट स्टेज थी हमारी पीटीए, प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट। ठीक है, अब कंट्रीज को लगता है यार कि हाँ सामने वाले देश के साथ थोड़े अच्छे लिंकेज बन चुके हैं, पर अभी भी क्या करना है, और रिश्ते बेहतर करने हैं। तो वो क्या कर सकते हैं, वो पीटीए से एक लेवल ऊपर चलेंगे। यार रिश्ते अच्छे हैं यहाँ पे, इनसे और बेहतर रिश्ते बनाते हैं। वो बोलेंगे एक काम करते हैं यार, पीटीए था, हम पीटीए को क्या कर देते हैं अब एफटीए बना लेते हैं, यानी कि फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बना लेते हैं। अब आप बोलोगे सर एफटीए में क्या होगा? देखो एफटीए में जो लिंकेज होगा ना, एक लेवल ऊपर चला जाएगा, थोड़ा देशों के बीच में संबंध और बेहतर हो जाएंगे। और यहां पर जनरली हमें जो लिस्ट देखने को मिलती है वो कौन सी लिस्ट होती है, उसको हम बोलते हैं नेगेटिव लिस्ट जनरली, ठीक है ना। ये नेगेटिव लिस्ट का क्या कॉन्सेप्ट है? नेगेटिव लिस्ट का भी बड़ा इंटरेस्टिंग सा कॉन्सेप्ट है। फिर से वही चीज, क्या चीज, ये था कागज का टुकड़ा, इस कागज के टुकड़े के ऊपर ना मैं कुछ आइटम्स के नाम लिख दूंगा। मान लो मैंने इसके ऊपर क्या लिख दिए, दस आइटम के नाम लिख दिए। कितनी आइटम? सिर्फ दस आइटम। तो इसका क्या मतलब हुआ सर नेगेटिव लिस्ट का? नेगेटिव लिस्ट का मतलब ये है कि जो दस आइटम मैंने लिखी है ना, इनके लिए ड्यूटी नहीं कम करूंगा, पर इसके अलावा जितने भी और प्रोडक्ट्स हैं उन सबके लिए मैं ड्यूटीज कम कर दूंगा। फर्क समझ आया पॉजिटिव और नेगेटिव के अंदर? पॉजिटिव लिस्ट में पता क्या होता है, ये रही आपकी लिस्ट, इस लिस्ट में जिस जिसका नाम आएगा सिर्फ उसके लिए मैं ड्यूटीज कम कर रहा हूं, बाकियों के लिए नहीं कर रहा। यहां पर क्या हो रहा है नेगेटिव लिस्ट के अंदर, नेगेटिव लिस्ट के अंदर जो लिस्ट होती है ना, इनके लिए ड्यूटी कम नहीं करूंगा, पर बाकी इसके अलावा जो भी जो कुछ करोगे तो सबके लिए मैं कम कर दूंगा, एक्सेप्ट दीज फ्यू थिंग्स। ये फर्क होता है पॉजिटिव और नेगेटिव लिस्ट के अंदर। अब आप लोग मुझे सोच के बताओ कि ज्यादा कॉपरेशन कहां देखने को मिलेगी? ज्यादा कॉपरेशन होती है आपकी नेगेटिव लिस्ट के अंदर। क्यों? क्योंकि यहां पर बस कुछ एक प्रोडक्ट्स के लिए नहीं किया है, बाकी सबके लिए कर दिया, तो बहुत बढ़िया बात है। पर यहां पर क्या था, उस लिस्ट के अंदर जिसका नाम है सिर्फ उसके लिए कम हुआ है, बाकियों के लिए नहीं हुआ। तो स्टार्टिंग आपकी पॉजिटिव लिस्ट से हो सकती है, फिर जब कोऑर्डिनेशन या इकोनॉमिक इंटीग्रेशन आपका बढ़ेगा तो वहां पर क्या हो गया सर, वहां पर हम आ जाते हैं नेगेटिव लिस्ट के ऊपर। तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कि पीटीए के बाद इस तरह से हमें एफटीए देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। तो पीटीए के बाद आपकी सेकंड स्टेज यही देखने को मिल जाती है। फिर उसके अगर एक लेवल आप और ऊपर जाओगे तो हमें क्या देखने को मिलता है, हमें देखने को मिलता है सेसा और सेपा। इसको एक बार वो कर लेते हैं। अगले लेवल के ऊपर क्या देखने को मिलता है, मैंने एक्चुअली ना सॉरी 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 मैंने एक्चुअली स्लाइड को वो कर दिया है, तो आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये आपकी स्लाइड्स के ऊपर आपको जो भी मैं लिख रहा हूँ ना, ये सारे एज इट इज मिलेंगे। मैं इरेज भले ही दिखता हुआ लग रहा हूँ आपको कि सर इरेज कर रहे हैं, पर मैंने स्लाइड को डुप्लीकेट कर दिया है, तो आपके पीडीएफ में सारे के सारे प्रॉपर नोट्स आपको मिलेंगे ही मिलेंगे। तो सर पीटीए देख चुके हैं हम, एफटीए देख चुके हैं, अब चलेंगे इसके एक लेवल ऊपर जिसका नाम है सेसा। देखो दरअसल में ना इस लेवल के ऊपर दो चीजें होती हैं, एक सेसा होता है, एक आपका सेपा होता है। सर क्या फर्क है सेसा और सेपा के अंदर? देखो पहले तो आप इनकी फुल फॉर्म समझ लो। सेसा की फुल फॉर्म होती है, सेसा की फुल फॉर्म होती है sir comprehensive economic cooperation agreement. क्या हुआ सेसा की full form? Comprehensive economic cooperation agreement. On the other hand जब मैं बात करता हूँ सेपा की, तो यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म होती है कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट।
अच्छा ठीक है, पर यहाँ पर सर सेसा सेपा इनके बीच में फर्क क्या होता है? देखो जब मैं बात करता हूँ ना सेसा की, सीईसीए की, तो ध्यान रखने वाली बात यह है कि यहाँ पर जो चीज़ों की हम बात कर रहे हैं, यहाँ बात करते हैं हम सिर्फ और सिर्फ किसकी, आपके गुड्स की, आपके वस्तुओं की। गुड्स आप समझते हो ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये बॉटल है, ये बॉटल क्या है, एक वस्तु है। ये मोबाइल फ़ोन है, ये मोबाइल फ़ोन क्या है, ये एक वस्तु है। तो जब भी हम बात करते हैं ना कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक कोऑपरेशन एग्रीमेंट की, यहाँ पर किसकी बात करी जाती है, सिर्फ और सिर्फ आपके जो गुड्स की बात करी जाती है। Whereas on the other hand अगर मैं बात करता हूँ लेट्स से सेपा की, तो सेपा के अंदर क्या होता है, सेपा के अंदर यहाँ पर आपकी जो चीज़ें कवर होती हैं, यहाँ पर गुड्स तो कवर होती ही होती हैं, पर गुड्स के साथ ही साथ आपकी सर्विसेज हो गया, इन्वेस्टमेंट हो गया, ये सब चीज़ें भी यहाँ पर आपकी कवर हो जाती हैं। तो पॉइंट पता क्या हुआ, सेपा जो है सीईपीए वो ज़्यादा बड़े स्केल के ऊपर होता है, सेसा थोड़ा छोटा हो गया। तो यहाँ पर ना सर्विसेज भी आपकी इंक्लूड हो जाती हैं सेपा के अंदर। ये पॉइंट आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। फर्क समझ आया? यहाँ पर सिर्फ गुड्स थी, जैसे मैंने बात, बात करी बॉटल्स की, सेपा के अंदर बॉटल तो है ही है, बॉटल का आप कर रहे हो, वहां पर बैरियर्स तो कम हो ही रहे हैं, बट उसके अलावा और भी चीजें, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको पढ़ा रहा हूं, अब आप में ज्यादातर लोग इंडिया में बैठे होंगे, कोई डाउट ही नहीं है, पर let's say take an example, क्या एग्जाम्पल, लेट्स से यूएसए में कोई बंदा बैठा हुआ है, ठीक है, यूएसए में बैठा हुआ बंदा क्या करता है, पीडब्ल्यू OnlyIAS का कोई कोर्स खरीदता है। इमेजिन करो, क्या बोलने बोला, मैंने बोला यूएसए में कोई बंदा बैठा हुआ है, वो बंदा यूएसए में बैठकर पीडब्ल्यू OnlyIAS का कोर्स खरीदता है। अब यहां पर क्या हुआ, क्या खरीदा उसने, आप बोलोगे सर सर्विस खरीदी। क्यों, टीचिंग क्या है, टीचिंग एक सर्विस है, बिल्कुल ठीक बात है। तो यहां पर क्या हुआ, इस पर्टिकुलर हम हमने मतलब पीडब्ल्यू OnlyIAS ने क्या किया, बाहर वाले बंदे को सर्विस भेजी, तो क्या हुआ, सर्विस एक्सपोर्ट हुई ना, तो उसके रिगार्डिंग भी बैरियर्स वगैरह होते हैं। तो सेपा के अंदर ये जो सारी चीज़ें होती है, गुड्स तो होती ही हैं, उसके अलावा सर्विसेज और इन्वेस्टमेंट भी इंक्लूड हो जाती हैं। तो बेसिकली पॉइंट क्या हुआ, पीटीए के ऊपर आया एफटीए, एफटीए के ऊपर आ गया आपका सेसा और सेपा। ये बात हमें यहाँ तक समझ आ गई है, ठीक है ना। तो सेपा का एक तरह से कह सकते हो एक स्कोप जो होता है वो बड़ा होता है। ठीक है सर, सेसा सेपा भी क्लियर हो गया। अब आगे इससे भी ज़्यादा इंटीग्रेशन होगा, बिल्कुल इससे भी ज़्यादा इंटीग्रेशन हो सकता है। सर वो कैसे होगा, सर वो कैसे होगा, वो भी बताते हैं, वो भी बताते हैं कि अगले लेवल के ऊपर कैसे और कैसे इंटीग्रेशन होगा। देखो अगले लेवल के ऊपर क्या है हमारे पास, अगले लेवल के ऊपर हमें देखने को मिलता है क्या, कस्टम यूनियन। क्या वर्ड यूज किया अगले लेवल के ऊपर, अगले लेवल के ऊपर मैंने वर्ड यूज किया कस्टम यूनियन। अब यहां पर मैं आपको ना एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूं कि कस्टम यूनियन आखिर होता क्या है।
देखो समझना इस बात को, यहाँ पर ना जैसे ये अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है, बिल्कुल ठीक बात है, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के अगर आप सदर्न साइड में आओगे तो आपको कुछ कंट्रीज देखने को मिलती हैं। जैसे आपको यहाँ पर साउथ अफ्रीका देखने को मिल जाएगी इस रीजन के अंदर, आपको नमीबिया देखने को मिल जाएगी, और उसी तरह से यहाँ पर आपको बोत्सवाना भी देखने को मिलता है। अच्छा ठीक है, अब इन कंट्रीज ने पता क्या हुआ है, इन कंट्रीज ने इतनी इंटीग्रेशन साथ में कर चुके हैं ना कि अब ये बन गए हैं एक कस्टम यूनियन बन चुके हैं। क्या मतलब, इन्होंने अपना एक कस्टम यूनियन फॉर्म कर लिया जिसका नाम क्या है, South African custom union, S A C U करके इसको बोला जाता है। ठीक है, पर इसका मतलब क्या हुआ sir South African custom union का? देखो मीनिंग बहुत ही सिंपल सा है। क्या मीनिंग है इसका? मीनिंग बहुत ही सिंपल सा है। एक्चुअल में होता क्या है ना, कस्टम यूनियन के अंदर ये तीन देश थे, साउथ अफ्रीका, नमीबिया, बोत्सवाना। अगर लेट से कोई सामान है वो साउथ अफ्रीका से नमीबिया जाना है, या फिर नमीबिया से साउथ अफ्रीका जाना है, या नमीबिया से बोत्सवाना जाना है, मतलब किसी भी तरह से आपस में कहीं ना कुछ कुछ भेजना है ना, तो वो सारा काम कैसे होगा? वो सारा लगेगा जीरो टैरिफ, कोई उसके ऊपर टैरिफ नहीं लगेगा, जीरो टैरिफ के ऊपर चीज जाएगी। ओके, तो आपस में जो कुछ भी भेजेंगे तो जीरो टैरिफ पे भेजेंगे, पहली बात तो ये। दूसरी बात क्या है फिर? दूसरी बात ये आ जाती है कि मान लो, क्या मानना है, मान लो कि कोई सामान इंडिया से गया किसी भी कंट्री, जस्ट इमेजिन कि मान लो इंडिया ने कोई सामान भेजा साउथ अफ्रीका के अंदर, या फिर नमीबिया के अंदर भेजा, या बोत्सवाना के अंदर भेजा, तो हमारे यहाँ क्या लगेगा, इनके ऊपर लगेगा कॉमन टैरिफ। कहने का मतलब क्या, आप सामान भेजो चाहे साउथ अफ्रीका, आप बोत्सवाना भेजो, आप नमीबिया भेजो, हमारे गुड्स के ऊपर उतना ही टैरिफ लगेगा। तो इन्होंने इंटीग्रेशन इतने लेवल पे कर रखी है कि एक तो पहली बात, आपस में एक दूसरे से कोई टैरिफ नहीं लेते जब भी सामान एक देश से दूसरे देश में जाता है, प्लस साथ ही साथ जब कोई सामान बाहर से आता है तो उसके ऊपर एक कॉमन टैरिफ लगाया जाता है, इसी को बोलते हैं कस्टम यूनियन। तो दो कंडीशन होती है कस्टम यूनियन की, एक तो जीरो टैरिफ हो गया और दूसरा आपका हो गया क्या, दूसरा आपका हो गया, दूसरा आपका हो गया, इसको आप क्या लिख सकते हो, इसको आप लिख सकते हो कॉमन टैरिफ। ठीक है, ठीक है, यहाँ पे समझना, कोई कहेगा सर यहाँ पे ऊपर आपने जीरो टैरिफ लिखा है, नीचे आप कह रहे हो कॉमन टैरिफ, तो दरअसल में ना ये जीरो टैरिफ का मतलब क्या है, बेसिकली आपस में जीरो ड्यूटी है। कहने का मतलब क्या है कि जब ये आपस में सामान एक देश दूसरे देश को सामान भेजेगा ना आपस में इस कस्टम यूनियन के अंदर, तो वहां पर जीरो ड्यूटी लगेगी, पर कोई सामान बाहर से आ रहा है तो वहां पर कॉमन टैरिफ लगेगा, इसको बोलते हैं कस्टम यूनियन। तो नोटिस करते जा रहे हो जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते जा रहे हैं कहीं ना कहीं क्या हो रहा है सर, कहीं ना कहीं इनके बीच में जो इंटीग्रेशन था ना वो बढ़ता ही जा रहा है। बिल्कुल ठीक बात है। अब ये तो हो गया सर कस्टम यूनियन, इसके ऊपर भी जा सकते हैं और भी इंटीग्रेशन हो सकती है, आंसर इज यस। और उसका नाम मैंने क्या दे दिया, उसका नाम आपके लिए मैंने दे दिया कॉमन मार्केट। क्या नाम दे दिया मैंने आपके लिए? उसका नाम मैंने दे दिया आपके लिए कॉमन, एक सेकेंड, उसका नाम मैंने क्या दे दिया आपके लिए? उसका नाम दे दिया मैंने कॉमन मार्केट। अब यहां पर क्या होगा सर कॉमन मार्केट के अंदर? देखो कॉमन मार्केट के अंदर पता क्या होता है, कस्टम यूनियन वाले फीचर तो होते ही होते हैं, पर उसके अलावा कुछ और चीजें बढ़ जाती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मान लो लेबर, जो हमारे लोग होते हैं, अगर इनको एक देश से दूसरे देश जाना होता है तो थोड़ा आसान रहता है, या फिर जो आपका पैसा वगैरह है, जो आपके कैपिटल है, वो एक देश से दूसरे देश जाना होता है तो इसका जो मूवमेंट होता है ना वो थोड़ा आसान हो जाता है। क्या ये बात समझ पाए? पॉइंट मेरा कह-, कहने का इतना था, कॉमन मार्केट के अंदर क्या हुआ, कस्टम यूनियन वाले फीचर तो सारे थे ही थे, पर उसके अलावा एक लेवल और ऊपर चले गए, जहां पर क्या हुआ, जहां पर आपका लेबर का मूवमेंट, आपका कैपिटल का मूवमेंट, ये काफी आसान हो गया। सर इसका भी कोई एग्जाम्पल है? बिल्कुल है, इसका भी एग्जाम्पल है। क्या आप लोग अभी यूरोप गए हो? कुछ लोग हो सकता है गए हो, कुछ लोग नहीं भी गए हो। क्या आपने शेंजन वीजा सुना है? सुना होगा इस शेंजन वीजा के बारे में। अब एक्चुअली पता क्या होता है, या फिर कभी ना आपने अपने किसी दोस्त को इमेजिन करना जो कभी गया है यूरोप, आ, उसने आपको कई बार बताया होगा कि यार मैं यूरोप गया था और मैं पाँच छः कंट्रीज घुमाया इकट्ठे ही। होता पता क्या है, शेंजन वीज़ा की मदद से आप यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज को घूम सकते हो। तो यहाँ पर लेबर का मूवमेंट बहुत आसान हो चुका है। तो क्यों हो पाया ये लेबर का मूवमेंट आसान? क्योंकि कंट्रीज के बीच में ना इकोनॉमिक इंटीग्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था, इसलिए ये चीज़ हो पाई है। तो कॉमन मार्केट उससे भी एक लेवल ऊपर आ जाती है। ठीक है सर, ये बात भी समझ आ गई। अब देखो इसके ऊपर भी एक और चीज़ है जिसका नाम क्या है, इकोनॉमिक यूनियन कह लो, इकोनॉमिक मार्केट कह लो। इसका क्या मतलब? इसका मतलब भी बहुत सिंपल है कि भैया कॉमन मार्केट वाले फीचर्स तो चलो सही थे ही थे, इसके अलावा ना आपकी जो भी जैसे मॉनेटरी पॉलिसी है वहां पर भी आप कोऑर्डिनेट करते हो। कैसे? जैसे फॉर एग्जांपल कब इंटरेस्ट रेट बढ़ाने हैं, वहां पर अगर मान लो डिफरेंट देश मिलकर साथ में डिसाइड करें कि चलो भैया पूरे रीजन के अंदर इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं, अलग-अलग देश मिलकर डिसाइड कर रहे हैं कि चलो इस पूरे एरिया के अंदर इंटरेस्ट रेट बढ़ा देते हैं, तो कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छे खासे लेवल पे है। बिल्कुल ठीक बात है। और वही यहाँ पे हमें इकोनॉमिक मार्केट के अंदर देखने को मिलता है। इसके अलावा और चीज़ भी हो सकती है, जैसे फॉर एग्जाम्पल हो सकता है वहाँ पर जो करेंसी हो वो सेम चल रही हो। जैसे आप जानते हो यूरोप के बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पर आपको कॉमन करेंसी यूरो देखने को मिलती है। ये कैसे हो पाया है? इसीलिए हो पाया क्योंकि देशों के बीच में ना जो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन था वो बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलते हैं। दरअसल में जो चीज़ें बनती है ना वो कुछ इस तरह से बनती है कि आपकी स्टार्टिंग हो सकती है पीटीए से, बहुत ही कम लेवल ऑफ इंटीग्रेशन था प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर, एफटीए फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के अंदर वो कहीं ना कहीं कोऑर्डिनेशन और बढ़ गया, सेसा या सेपा के अंदर वो कोऑर्डिनेशन एक लेवल और अच्छा हो गया, फिर कस्टम यूनियन, फिर common market and economic market. तो ये लेवल्स होते हैं आपके बीच में जो अलग-अलग देशों के साथ आपका जो कोऑर्डिनेशन है वो बढ़ाने के। क्या ये बात सबको समझ आई? समझ आई? बहुत बढ़िया, ठीक है, ये बात तो सर क्लैरिटी होगी। अब हमें ना foreign trade के बारे में थोड़ा हमने डिस्कस कर लिया, अब हमें थोड़ा ना एक्सचेंज रेट के बारे में पढ़ना है। एक्चुअली आएंगे फिक्स्ड रेट क्या होता है, फ्लेक्सिबल क्या होता है, चिंता मत करो वो करेंगे, पर एक आइडिया समझो। मैं आपको पहले चीज़ें ना कुछ समझाना चाहता हूँ, एक बार चीज़ें समझ आ जाएंगी ना फिर तो आप आसानी से जो लिखा हुआ है वो तो आप समझ ही जाओगे। इमेजिन करो पहले तो एक्सचेंज रेट होता क्या है। जैसे मान लो मैं आपको बोलता हूं वन डॉलर इक्वल टू एटी, जैसे मैंने आपको बोला one dollar equal to eighty rupees, आपके हिसाब से इसका मतलब क्या हुआ? फिर इसका मतलब ये है कि अगर मुझे एक डॉलर चाहिए, अगर मुझे एक डॉलर चाहिए तो उसके बदले मुझे अस्सी रुपये देने पड़ेंगे। क्या ये बात ठीक है? बिल्कुल ठीक बात है। तो बेसिकली ना ये बताता है कि एक करेंसी का क्या प्राइस होगा दूसरी करेंसी के टर्म्स के अंदर। समझ पाए कि एक करेंसी का जैसे रुपीस का क्या प्राइस होगा दूसरी करेंसी के अंदर। तो यहां पर बात क्या हो रही है, one dollar equal to eighty, exchange ही तो कर रहे हो कि अस्सी रुपए दो बदले में एक डॉलर ले लो, तो एक्सचेंज ही तो किया आपने, रुपीस देके डॉलर आपको मिल गए, इसी को बोलते हैं एक्सचेंज रेट। सिमिलरली जैसे आपका पाउंड के साथ हमारी एक्सचेंज रेट हो सकती है, वो क्या बता रही है, वो ये बता रही है कि भैया इतने रुपए दोगे तो बदले में इतना पाउंड आपको मिल जाएंगे। तो what is that, that is exchange rate, nothing but. तो इसी को बोलते हैं कि बेसिकली एक करेंसी का क्या प्राइस होगा दूसरी करेंसी के टर्म्स के अंदर, इसको बोलते हैं एक्सचेंज रेट। ओके सर, ये बात समझ आई। अब जो क्वेश्चंस जो बनते हैं ना यूपीएससी के अंदर, वो ये बनते हैं कि क्या चीज़ अच्छी है, क्या रुपी का डेप्रिसिएशन होना अच्छा है या एप्रिसिएशन। पहले मैं आपको मीनिंग समझाता हूँ। जैसे इमेजिन करना, मान लो मैंने बोला कि आज क्या है सिचुएशन, आज सिचुएशन है वन डॉलर इक्वल टू एट्टी। कल को कुछ कारणों की वजह से ना हो सकता है ये वन डॉलर इक्वल टू हंड्रेड हो जाए। बिल्कुल सर हो सकता है, कोई डाउट ही नहीं है। एक पॉसिबिलिटी ये भी होती है कि हंड्रेड ही क्यों होगा, ये हो सकता है कि वन डॉलर इक्वल टू सिक्सटी हो जाए। बिल्कुल सर ये भी पॉसिबल सिचुएशन है, हो सकता है कैसा हो जाए। अब मुझे बताओ, यहां पर ये है आपकी प्रेजेंट सिचुएशन, ये है आपकी प्रेजेंट।
यानी कि आज के दिन क्या हो रहा है, आप बोलोगे सर आज के दिन ना अगर आपको एक डॉलर खरीदना है, क्या मैंने बोला, आज के दिन क्या हो रहा है कि अगर आपको एक डॉलर खरीदना है तो बदले में आपको अस्सी रुपए देने पड़ रहे हैं। ओके, कल को मान लो ये सिचुएशन हो गई one dollar equal to hundred. अब यहां पर क्या हो रहा है, यहां पर अगर आपको एक डॉलर खरीदना है ना तो वहां पर सौ रुपए देने पड़ रहे हैं। बिल्कुल ठीक बात है। पहले आप उसी डॉलर को खरीदने के लिए अस्सी रुपए दे रहे थे, अब उसी डॉलर को खरीदने के लिए आपको सौ रुपए देने पड़ रहे हैं। तो क्या आप एक चीज रियलाइज कर पा रहे हो कि आपको ज्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं सेम डॉलर के लिए? बिल्कुल ठीक बात है। तो क्या आप ये नहीं कह सकते कि आपको ज़्यादा देना पड़ रहा है तो कहीं ना कहीं रुपये की जो वैल्यू थी, जो रुपये की जो कीमत थी, जो उसका मूल्य था, कहीं ना कहीं वो नीचे गिर गया। ऐसा क्यों कहा सर? ऐसा मैंने इसलिए कहा क्योंकि पहले देखो एक ही डॉलर हमें खरीदना था, एक डॉलर खरीदने के लिए पहले कम पैसे देने पड़ रहे थे, अब मुझे ज़्यादा पैसे देने पड़ रहे हैं। ये क्या बता रहा है? ये यही तो बता रहा है कि भैया अब रुपए की जो कीमत है ना वो नीचे गिर गई है। बिल्कुल ठीक बात है। इसीलिए हम यहाँ पर पता क्या बोलते हैं, हम बोलते हैं कि जब ये सिचुएशन आएगी कि वन डॉलर इक्वल टू एटी से हम वन डॉलर इक्वल टू हंड्रेड की तरफ चले गए, इसको बोलते हैं रुपए का नीचे गिरना। बोलते हो ना कि रुपया गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, सुनते होंगे आप न्यूज़ के अंदर, इसी को बोल देते हैं क्या, रुपी का डेप्रीसिएशन। इसका डेप्रिसिएशन सर रुपी का। तो अगली बार जब मैं रुपी डेप्रिसिएशन बोलूँ ना तो आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली पिक्चर बन जानी चाहिए कि सर बात क्या कर रहे हैं, सर बात इसकी कर रहे हैं कि वन डॉलर एट्टी से वन डॉलर हम हंड्रेड की तरफ चले जाएंगे। ठीक है, इसका अब उल्टा समझो ये वाला कि पहले आपका वन डॉलर था कितने का, अस्सी रुपए का। अब लेट से सिचुएशन हो गई है कि वन डॉलर इक्वल टू सिक्सटी। तो यहां पर क्या हुआ सर, यहां पर हुआ ये कि पहले एक डॉलर खरीदने के लिए आपको लग रहे थे अस्सी रुपए, अब उसी डॉलर को आप कितने में खरीद सकते हो, उसी डॉलर को आप खरीद पाओगे साठ रुपए के अंदर। बिल्कुल ठीक बात है। तो अब ना एक डॉलर खरीदने के लिए आपको कम पैसे देने पड़ रहे हैं। बिल्कुल सही बात है। जब ऐसा हुआ तो क्या हम ये नहीं कह सकते कि जो रुपए की कीमत है, the value of the rupee, कहीं ना कहीं वो बढ़ गई है? बिल्कुल बढ़ गई है ना, तभी तो कम पैसे देकर भी आप एक डॉलर अब खरीद पाओगे। तो इसी बात को क्या बोलते हैं, इसी बात को बोला जाता है कि भैया क्या हो गया है, <clears throat> यहां पर हो गया है रुपी का <clears throat> एप्रिसिएशन। सुना होगा ना आपने, रुपया मजबूत हो रहा है, उसी को बोलते हैं <coughs> उसी को बोलते हैं क्या, रुपी का एप्रिसिएशन हो जाना। क्या ये बात सबको समझ आई?
कि एप्रिसिएशन क्या है एंड डेप्रिसिएशन क्या है। <clears throat> सर मीनिंग तो समझ आ गया एप्रिसिएशन का और डेप्रिसिएशन का। अब हमें ये बताइए कि रुपए का नीचे गिरना अच्छी बात है या रुपए का ऊपर उठना अच्छी बात है? आप लोग खुद सोच के बताओ एक बार, व्हाट डू यू थिंक? रुपया अगर नीचे गिर रहा है वो अच्छी बात है या रुपया अगर ऊपर उठ रहा है वो अच्छी बात है? एक काम करते हैं ना, थोड़ा समझते हैं इस मुद्दे को, ठीक है? थोड़ा क्या करते हैं, थोड़ा समझते हैं इस मुद्दे को। जस्ट एक सिचुएशन इमेजिन करो, लेट्स से आज एक डॉलर पचास रुपए का है, ठीक है, यह है आज की बात, ओके। ये रहा आपका यूएसए कंट्री, ओके, और ये रहा लेट्स से आपका इंडिया। और इंडिया के अंदर पता क्या है, हमारा एक भाई साहब बैठे हुए हैं, ठीक है, इनका हम नाम रख देते हैं कि इनका नाम हम रख दिया वैभव, ठीक है। तो इंडिया में एक पर्सन है जिसका नाम है वैभव, और वैभव क्या करता है सर, वैभव चॉकलेट बनाता है। तो चॉकलेट बनाता है तो क्या करता है, क्या खुद खा जाता है? नहीं, ये चॉकलेट कहाँ भेजता है, ये भेजता है चॉकलेट को यूएसए के अंदर। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि ये चॉकलेट का एक्सपोर्ट करता है? बिल्कुल सर, यही तो एक्सपोर्ट होता है। चलो ठीक है, बात मैं मान गया कि चॉकलेट का एक्सपोर्ट करता है वैभव, ठीक बात है। अब इमेजिन करो कि वैभव की ना जो चॉकलेट है, लेट से वो पचास रुपए की है, क्या है, एक चॉकलेट जो वैभव बेचता है वो पचास रुपए की बेचता है। अब मुझे बताओ, अगर ये चॉकलेट पचास रुपए की है तो ये चॉकलेट यूएसए में कितने की बिकेगी? आप बोल दोगे सर ये बिकेगी एक डॉलर की। क्यों ऐसा क्यों कह दिया? अरे लिखा हुआ है ना one dollar equal to fifty. अगर ये पचास रुपए की बेच रहा है तो यहाँ पर यूएसए में कितने की बिकेगी? आप बोलोगे सर एक डॉलर की बिक जाएगी। चलो ठीक है, ये बात तो सही है, पर एक चीज इमेजिन करो, क्या इमेजिन करें? इमेजिन ये करो कि कल को ना ये आपकी एक्सचेंज रेट लेट से बदल गई, लेट से ये एक्सचेंज रेट कितनी होगी, वन डॉलर इक्वल टू हंड्रेड। क्या हो गया, एक्सचेंज रेट बदल गई, वन डॉलर इक्वल टू हंड्रेड होगी। तब क्या होगा उससे? उससे मुझे बताओ कि पहले जो वैभव की चॉकलेट यहाँ पर यूएसए के अंदर एक डॉलर की बिक्री थी, अब कितने की बिकेगी? आप बोलोगे सर चॉकलेट तो पचास रुपए की ही है, इसमें तो कोई फर्क ही नहीं आया। फर्क आया डॉलर की टर्म्स के अंदर। अब अगर पचास रुपए की चॉकलेट यहाँ पे बिकेगी, वो कितने डॉलर में बिकेगी? आप बोलोगे सर एक डॉलर सौ रुपए के इक्वल है, तो कहीं ना कहीं अब जो वैभव की चॉकलेट है वो आधे डॉलर के अंदर बिक रही है।
देखो समझो इस बात को, चॉकलेट पचास रुपए की ही थी पहले भी, अभी भी वो चॉकलेट पचास रुपए की ही है, बस फर्क ये आया कि एक्सचेंज रेट बदलने की वजह से ना जो चॉकलेट पहले यूएसए की मार्केट के अंदर एक डॉलर की बिक्री थी, अब वो कितने की बिकेगी? अब वो आधे डॉलर की बिकेगी। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि वैभव की जो चॉकलेट है वो सस्ती हो चुकी है? बिल्कुल, क्योंकि पहले वो एक डॉलर की थी, अब वो आधे डॉलर की है। जब ये सिचुएशन आई, आपकी चॉकलेट सस्ती हुई, यानी कि वैभव की जो चॉकलेट है सस्ती हुई, तो यूएसए के लोग क्या करेंगे? आप बोलोगे सर यूएसए के लोग बोलेंगे कि यार चॉकलेट सस्ती हुई है, चॉकलेट के प्राइस नीचे आए हैं, तो क्या बढ़ेगी? चॉकलेट की डिमांड बढ़ेगी। लोग बोलेंगे ये चॉकलेट बहुत अच्छी है, कम प्राइस में मिल रही है, चलो इसी चॉकलेट को खाते हैं। जब ऐसा होगा ना तो वैभव बड़ा खुश हो जाएगा, क्योंकि उसकी डिमांड बढ़ चुकी है यूएसए की मार्केट के अंदर। अब वो धड़ाधड़ अपनी चॉकलेट बनाएगा, यूएसए की मार्केट के अंदर बेचेगा। तो क्या आप एक चीज़ नोटिस कर पा रहे हो? क्या नोटिस कर पा रहे हैं सर? कि जब भी ना आपका क्या होता है सर, डेप्रीसिएशन, तो डेप्रीसिएशन की वजह से किसका मदद हुआ? आप बोलोगे सर इसके एक्सपोर्टर को मदद हुआ, एक्सपोर्टर आपका खुश हो गया, ठीक है। ये बना दिया स्माइली फेस इसका वैभव का, एक्सपोर्टर हो गया बहुत ज़्यादा खुश कि भैया अब तो मेरा सामान बहुत ज़्यादा बिकेगा इस मार्केट के अंदर, ठीक है। क्या ये बात क्लियर है सबको? सर ये बात तो क्लियर है। अब एक सिचुएशन और इमेजिन करो, इसी को ही दोबारा देखते हैं। क्या देखना है दोबारा? अब दोबारा ये समझो, क्या समझना है सर दोबारा, एक सेकंड रुको। दोबारा हमें ये समझना है कि लेट्स से सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम था, वैभव चॉकलेट ही बेच रहा है अभी भी और पचास रुपए की चॉकलेट है। पर इमेजिन करो पहले उसका था one dollar equal to fifty, पहले ये एक्सचेंज रेट चल रही थी, ठीक है। कल को हो सकता है ना कि भैया रुपया वो अप्रिशिएट कर जाए, <clears throat> आपका जो रुपया है वो थोड़ा मजबूत हो जाए, बिल्कुल हो सकता है। तो क्या ये चीज़ पॉसिबल है <clears throat> कि one dollar equal to twenty five हो जाएगा? सर बिल्कुल ये चीज़ भी तो पॉसिबल है, यस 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 बिल्कुल। अब बताओ, अब आप सोचोगे सर वैभव की चॉकलेट तो सौ रुपये की ही है, सॉरी पचास रुपये की ही है, पहले कितने मिल रही थी? पहले आपकी one dollar equal to fifty थी, तो यूएसए की मार्केट के अंदर आपकी जो वैभव की चॉकलेट थी वो एक डॉलर की थी। पर अब क्या हो गया? अब सर रुपया मजबूत हो चुका है, one dollar equal to twenty five हो चुका है। तो इससे क्या होगा? इससे जो वैभव की चॉकलेट है पचास रुपये की, अब वो यूएसए की मार्केट के अंदर कितने की बिकेगी? आप बोलोगे सर अब वो बिकेगी दो डॉलर की। रीज़न भी क्योंकि one dollar equal to twenty five है ना, तो पचास के कॉरस्पॉन्डिंग कितने डॉलर होंगे? वो होंगे दो डॉलर।
अब बताओ, पहले इसकी चॉकलेट जो थी यूएसए की मार्केट के अंदर एक डॉलर की मिल रही थी, अब वो हो गई है दो डॉलर की। इससे क्या होगा, क्या यूएसए के लोग अब वैभव की चॉकलेट खरीदेंगे? आंसर इज नो, नहीं खरीदेंगे। क्यों? <clears throat> क्योंकि आपकी जो चॉकलेट है ना वो थोड़ी महँगी हो चुकी है, और जब किसी चीज़ को महँगा हो गया है जो चीज़, कहीं ना कहीं लोग उसकी डिमांड कम करेंगे। बिल्कुल ठीक बात है। इससे क्या होगा, इससे आपका जो वैभव है ना, अब इसका चेहरा लटक जाएगा, है ना। तो होता पता क्या है, जब चीज़ें होती हैं एप्रिशिएट, मतलब जब रुपया एप्रिशिएट हुआ, इससे हमारा जो एक्सपोर्टर था ना वो थोड़ा नाराज़ हो गया, वो थोड़ा मायूस हो गया, वो थोड़ा सैड हो गया। तो कल को कोई आपसे पूछे कि एप्रिसिएशन से एक्सपोर्ट के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है, आई एम श्योर आप लोग बता पाओगे कि एप्रिसिएशन से एक्सपोर्टर्स को नुकसान होता है और डेप्रिसिएशन से एक्सपोर्टर को फ़ायदा होता है, क्योंकि उसकी डिमांड बढ़ जाती है। क्लियर है ये बात? बिल्कुल सर बिल्कुल, यहाँ तक तो कोई इशू ही नहीं है, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हमें हो चुका है। <clears throat> बहुत बढ़िया। तो सर डेप्रिसिएशन एप्रिसिएशन का हमने एक्सपोर्टर के ऊपर इंपैक्ट तो देख लिया, क्या आप इंपोर्टर के रिगार्डिंग भी बता सकते हो सेम चीज़? बिल्कुल देखते हैं, let's discuss that as well. जैसे फॉर एग्जांपल लेट्स से हम बात कर रहे हैं, ये हमारा प्यारा भारत रहा, ठीक है, और लेट्स से हम कोई कंट्री, लेट्स से दुबई वगैरह से या सऊदी अरेबिया, यहाँ से हम ना कुछ सामान मंगा रहे हैं। फिर क्या सामान मंगा रहे हैं? लेट्स से मैंने यहाँ से क्या मंगा लिया, आपका ऑयल मंगा लिया, तेल, कच्चा तेल जो होता है ना, यहाँ से मैं क्या मंगा रहा हूँ, कच्चा तेल। अगर कच्चा तेल मैं सऊदी अरेबिया से मंगा रहा हूँ तो मैंने क्या किया, उसको इंपोर्ट करवाया। इसी को बोलते हैं इंपोर्ट करना, बाहर से आप सामान मंगवा रहे हो, यही तो इंपोर्ट होता है। बिल्कुल ठीक बात है। अब इमेजिन करना, मान लो मैं पता क्या कर रहा हूँ, मैं पचास रुपए का तेल सऊदी अरेबिया से मंगा रहा हूँ, ओके ठीक है, और आज के टाइम के ऊपर लेट से आपका क्या था, आपका जो वन डॉलर इक्वल टू फिफ्टी चल रहा था, तो मुझे बताओ कि इंडिया में जो लोग बैठे हुए हैं अगर उनको ये तेल चाहिए तो वो कितने का मिलेगा? आप बोलोगे सर वो एक डॉलर का हमें मिल जाएगा, ठीक है ना। क्या मैंने बोला कि सऊदी अरेबिया से जब हमने तेल मंगाया तो हमने कितना पैसा पे किया? आप बोलोगे सर हमने एक डॉलर इनको दे दिया, ठीक है। और यहाँ पे क्या था, मतलब सऊदी अरेबिया से हमने एक डॉलर का तेल मंगा लिया और एक डॉलर हमने बदले में पे कर दिया, यानी कि हमने कितना पे किया होगा? आप बोलोगे सर एक डॉलर का तेल चाहिए ना आपको, क्योंकि देखो पेमेंट हो किसमें रही है, डॉलर के टर्म्स में ना, तो इंडिया वाला बंदा किसमें पेमेंट करेगा, वो तो एक डॉलर पेमेंट करेगा। तो कितने रुपए लगे इंडिया की तरफ से? आप बोलोगे सर पचास रुपए लगे। यानी कि अगर मैं तेल मंगाना चाह रहा हूँ ना सऊदी अरेबिया से, मुझे उसको एक डॉलर देना है, बात खत्म। तो मेरी जेब से कितने जाएँगे? आप बोलोगे सर पचास रुपये, ठीक है। कल को लेट से यही सिचुएशन हो जाती है जहाँ पर हो जाता है one dollar equal to hundred. क्या हो गया सर ये? ये डेप्रिसिएशन हो गया।
अब क्या होगा, देखो मुझे तो इस बंदे को, सऊदी अरेबिया को मुझे एक डॉलर ही देना है, मेरी जेब से कितना निकलेगा? आप बोलोगे सर आपकी जेब से अब सौ रुपये निकलेंगे। क्यों? क्योंकि एक डॉलर देना है ना उसको, और एक डॉलर की कीमत अब कितनी हो चुकी है, वो हो चुकी है सौ रुपये। तो यानी कि पहले मेरी जेब से पचास रुपये कट रहे थे, अब मेरी जेब से कटेंगे सौ रुपये, तो मेरा खर्चा बढ़ गया। आंसर इज यस। तो होता पता क्या है, जब होती है डेप्रीसिएशन तो उसकी वजह से क्या हो जाते हैं, उसकी वजह से आपके जो इंपोर्ट होते हैं वो क्या हो जाते हैं सर, वो इंपोर्ट आपके महंगे हो जाते हैं, दे बिकम कॉस्टली। क्योंकि टेक्निकली आपने इस बंदे को एक डॉलर ही देना है, उसको फर्क नहीं पड़ता रुपया कितना है या क्या नहीं है, इसको तो मुझे एक डॉलर देना पड़ेगा। पहले मैं पचास रुपये दे के ले लेता था एक डॉलर, अब मुझे सौ रुपये देने पड़ रहे हैं। तो इस वजह से मेरा क्या हुआ, मेरा खर्चा बढ़ गया, इंपोर्ट कॉस्टली हो गया। सर अगर इसका हम उल्टा देखें, उल्टा कैसे देखेंगे, उल्टा इस तरह से देखेंगे, जैसे मान लो यही सिचुएशन इमेजिन करो कि हम क्या कर रहे हैं, हम कच्चा तेल मंगा रहे हैं बाहर से। पहले था वन डॉलर इक्वल टू पच्चीस, सॉरी पचास। जब वन डॉलर इक्वल टू पचास था और मुझे इसको एक डॉलर देना था तो मेरी जेब से कितना लग रहा था, मेरी जेब से पचास रुपये जा रहे थे। और अगर फ्यूचर के अंदर लेट से one dollar equal to twenty five हो जाएगा तो क्या हो गया, आप बोलोगे सर पैसा जो रुपया है वो मजबूत हो गया, वो एप्रिशिएट कर गया। अब जब मुझे इसको एक डॉलर देना होगा सऊदी अरेबिया वाले बंदे को, तो मैं कितना दूंगा, मैं दूंगा पच्चीस रुपये ही। तो क्या आप एक बात नोटिस कर पा रहे हो कि पहले जब मेरी जेब से जा रहे थे पचास रुपये, अब मेरी जेब से कितने जाएंगे, अब मेरी जेब से जा रहे हैं सिर्फ पच्चीस रुपये ही जा रहे हैं। तो क्या हुआ, जब हमने किसी चीज़ को ना एप्रिशिएट कर दिया, जब रुपया हमारा एप्रिशिएट कर गया, इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से आपके जो इंपोर्ट है ना वो सस्ते हो जाते हैं। पहले पचास रुपया लग रहा था चीज़ें इंपोर्ट करने के लिए, अब आप क्या कर पाओगे, अब सिर्फ पच्चीस रुपये देके आप चीज़ों को इंपोर्ट कर पाओगे। तो इस तरह से आपको रुपी के एप्रिसिएशन और रुपी के डेप्रिसिएशन का फ़र्क आपको पता होना चाहिए। तो ये बात सम-, समझ आई सबको? ठीक है, ठीक है। तो एक चीज़ ना आप लिख लो कि जब भी इस तरह से डेप्रिसिएशन होती है, इससे फ़ायदा किसको होता है? तो दरअसल में ना डेप्रिसिएशन से आपके फ़ायदा, पहली बात तो आपके जो एक्सपोर्टर होते हैं, पहली बात तो आपका फ़ायदा होता है इन सभी को। इसके अलावा जो भी आपके डोमेस्टिक टूरिज्म इंडस्ट्री के अंदर होते हैं, किसके अंदर होते हैं, डोमेस्टिक टूरिस्ट इंडस्ट्री के अंदर, इनको फ़ायदा होता है।
सर वो कैसे? क्योंकि बाहर से जब कोई पैसा लेकर आएगा, कुछ डॉलर्स लेकर आएगा, तो उसका फ़ायदा किसको होगा? इनको यहाँ पे फ़ायदा होगा, क्योंकि इनको उस हिसाब से पैसा मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप कोई ऐसे बंदे हो जो किसी भी तरह की एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के अंदर काम कर रहे हैं, कोई भी वर्कर है जो एक्सपोर्ट के अंदर काम कर रहे हैं, उन सबको यहाँ पे फ़ायदा होता है। ये बात तो सर समझ आ गई, पर अगर मैं बात करता हूँ लेट्स से एप्रिसिएशन की, कि अगर मैं किसी चीज़ को, अगर मैं हमारे रुपए को क्या कर दूँ, अगर मैंने रुपए को क्या कर दिया, अगर मैंने लेट्स से रुपए को एप्रिशिएट करवा दिया, अगर मेरा रुपया जो था उसकी वैल्यू बढ़ गई, अगर वो वैल्यू क्या होगी, एप्रिशिएट होगी, तो एप्रिसिएशन का फ़ायदा किसको होगा? आप बोलोगे सर एप्रिसिएशन का एक फ़ायदा तो आपके इंपोर्टर्स को होगा, क्योंकि पहले जो इंपोर्टर को ज़्यादा पैसा देना पड़ रहा था, अब उसको जो पैसा देना पड़ेगा कहीं ना कहीं वो कम होगा, ठीक है। इसके अलावा जो हमारे कस्टमर्स हैं जो कि इंपोर्टेड गुड्स खरीदते हैं, उनको भी तो फायदा होगा। बिल्कुल सर, ये बात भी सही है। यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल ये आईपैड की बात कर लो, ये आईपैड मेरे सामने पड़ा हुआ है। अब ये आईपैड यूएसए से मैंने पचास डॉलर का खरीदा। अब अगर मेरा रुपया मजबूत हो गया, वन डॉलर इक्वल टू फिफ्टी से वन डॉलर इक्वल टू ट्वेंटी आ गया, तो मुझे रुपए की टर्म्स के अंदर पैसा तो कम पे करना पड़ेगा ना, तो वो पैसा मेरे लिए बच जाएगा, तो मुझे यहाँ पे फायदा हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप छुट्टियाँ मनाने कभी बाहर जाते हो, कभी दूसरे देश यहाँ पे छुट्टियाँ मनाने जाते हो, तो अगर आपका रुपया मजबूत होता है ना, तो आपको फ़ायदा मिलता है, ठीक है ना। तो अगर आप छुट्टियाँ मनाने, अगर आप अपनी हॉलीडेज अब्रॉड में स्पेंड करना चाहते हो, तो जितना रुपया ज़्यादा मजबूत होगा उतना आपको फ़ायदा मिलेगा। क्यों सर ऐसा क्यों है? क्योंकि आप खुद बताओ, जब आप छुट्टियाँ मनाने गए बाहर तो आपको चाहिए होगा क्या, क्या रुपए के अंदर शॉपिंग करोगे वहाँ पे? नहीं, डॉलर के अंदर करेंगे। अगर रुपया गिरा हुआ हुआ, मतलब रुपया बहुत नीचे आ रखा है, वन डॉलर टू हंड्रेड हो रखा है, तब आपको डॉलर खरीदने के लिए बहुत सारे रुपए देने पड़ेंगे, तो आपको नुकसान हो रहा है। पर अगर मान लो रुपया हमारा बहुत मजबूत है, one dollar equal to thirty rupees है, तो क्या होगा, आपको खर्चा डॉलर के अंदर करना है, तब आपको ज़्यादा रुपए देने की ज़रूरत नहीं है, कम रुपए देकर भी ना आप कहीं ना कहीं डॉलर खरीद लोगे एंड आराम से छुट्टियां मना के आ सकते हो। तो ये फ़र्क डेप्रिसिएशन एप्रिसिएशन का आई होप आपको समझ आ गया होगा कि एप्रिसिएशन क्या होता है और आपका डेप्रिसिएशन क्या होता है। क्लियर है बात? एक काम करो फिर, ये जो स्लाइड मैंने यहाँ पे लिखी हुई है इसको समझो। क्या आप सारी बातों से अग्री करते हो जो मैंने यहाँ पे स्लाइड के ऊपर लिखा हुआ है? एक बात समझना, अभी फ़र्क समझाता हूँ, डेप्रिसिएशन और डीवैल्यूएशन का फ़र्क क्या होता है यह भी समझा दूंगा, चिंता मत करो। और बाकी चीज़ें आप नोटिस करो, क्या बाकी सारी चीज़ों से आप अग्री कर रहे हो? उसी तरह से एप्रिसिएशन और रीवैल्यूएशन के अंदर छोटा सा फ़र्क होता है, अभी समझाऊंगा। पर क्या बाकी सारी चीज़ें आपको समझ आ रही हैं? जैसे मैंने क्या कहा, जैसे मैंने कहा कि मान लो रुपया कमजोर हो गया है, रुपये कमजोर होने का क्या अर्थ है? कहीं ना कहीं आपका रुपया नीचे गिर रहा है, नीचे गिर रहा है मतलब रुपया डेप्रिशिएट हो रहा है। रुपया डेप्रिशिएट हुआ तो फायदा सर एक्सपोर्टर को होता था, क्योंकि एक्सपोर्टर सस्ते हो जाते थे, तो हमारा जो भारत का एक्सपोर्टर है वो खुश। पर डेप्रिसिएशन के साथ ही क्या होता था, आपके इंपोर्ट महंगे हो जाते थे, महंगे होते थे, थे तो कहीं ना कहीं जो इंपोर्टर था वो नाखुश। और इसका उल्टा भी बिल्कुल ठीक है कि अगर रुपया मजबूत हुआ तो उसकी वजह से क्या फ़ायदे और क्या नुकसान होंगे, सर ये बात भी हमें पता लग गई है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है यहाँ पर? ठीक है, अब ना जो हमें समझना है मुद्दा कि आखिर आपका ये सब चीज़ें क्या होती हैं, फ्लोटिंग क्या होता है, फ्लेक्सिबल क्या होता है, ये हम चीज़ें समझनी है और फिक्स क्या होता है। देखो एक चीज़ इमेजिन करो, मैं आपसे बोल तो रहा हूं कि सर वन डॉलर इक्वल टू पचास रुपये है आज, कल को हो सकता है वन डॉलर इक्वल टू एट्टी हो जाए, परसों हो सकता है वन डॉलर इक्वल टू हंड्रेड हो जाए, या फिर हो सकता है वन डॉलर इक्वल टू बीस रुपये हो जाए। हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। देखो इसके लिए अलग अलग कंडीशंस हैं। जैसे फॉर एग्जांपल होता पता क्या है, वर्ल्ड मार्केट के अंदर ना कुछ डिमांड है आपकी किसकी, कुछ आपकी डॉलर की डिमांड है, उसी तरह से कुछ डिमांड है आपकी रुपए की। उसी तरह से जब मैं बात करता हूं सप्लाई की, तो हो सकता है कुछ डॉलर की सप्लाई हो मार्केट के अंदर, ठीक है, एंड उसी तरह से कुछ रुपए की भी सप्लाई हमें देखने को मिलती है। बिल्कुल ठीक बात है। एक सिचुएशन इमेजिन करो कि दुनिया में ना सबको रुपया चाहिए। हो सकता है ना कि इंडिया बहुत अच्छा कर रहा हो, सब लोग सोचते हैं रुपया लो, रुपया अपने पास रखो, तो रुपये की उस वजह से क्या हो जाएगी, उस वजह से रुपये की जो है डिमांड है कहीं ना कहीं वो बढ़ जाएगी। बिल्कुल ठीक बात है, रुपए की डिमांड बहुत बढ़ चुकी है पर रुपए की सप्लाई तो उतनी नहीं है। तो जब किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा होती है पर उसकी सप्लाई उतनी नहीं होती तो क्या होगा सर, उस वजह से क्या होता है, उस वजह से आपके रुपया क्या करेगा, रुपया एप्रिशिएट करेगा, रुपया मजबूत हो जाएगा। बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि आप देखो ना, जब किसी चीज़ की डिमांड बहुत ज़्यादा होती है तो सब लोग उसके पीछे भागते हैं, तो उसके दाम भी बढ़ जाते हैं। दाम बढ़ना मतलब उसको एप्रिसिएशन होना। तो होता क्या है ना, अगर ये जो रुपया है, जो रुपया है या तो एप्रिशिएट करे या डेप्रिसिएट करे, किसके बेसिस के ऊपर, मार्केट फोर्सेस के ऊपर। किसके ऊपर, मार्केट फोर्सेस के हिसाब से। मतलब मार्केट फोर्सेस का मतलब आपकी जो सप्लाई एंड डिमांड होती है, उसके हिसाब से अगर ये चले तो उसको क्या बोलेंगे हम? उसको बोलेंगे सर फ्लोटिंग या फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट। क्या मतलब हुआ इसका? इसका मतलब ये हुआ कि आपकी जो एक्सचेंज रेट है ना वो मार्केट के हिसाब से चल रही है, किस चीज़ की कितनी डिमांड है, किस चीज़ की कितनी सप्लाई है, उस हिसाब से अगर आपकी एक्सचेंज रेट कहीं ना कहीं डिटर्मिन होती है उसको बोलते हैं फ्लोटिंग या फ्लेक्सिबल। और यहाँ पे मैंने वर्ड क्या यूज़ किया, जब रुपया ऊपर नीचे होगा तो यहाँ पर हम वर्ड यूज़ करेंगे कि रुपया या तो एप्रिशिएट हो रहा है या फिर डेप्रिशिएट। मेरा कहने का मतलब पता क्या है, आप लोग एप्रिशिएट और डेप्रिशिएट कब यूज़ करोगे? जब हम बात करते हैं किसकी, मार्केट फोर्सेस की। अगर रुपया अपने आप से ऊपर नीचे हो रहा है ना, इसको बोलते हैं रुपये का एप्रिसिएशन या डेप्रिसिएशन होना। तो इसी का नाम क्या है, एक फ्लोटिंग या फ्लेक्सिबल, क्योंकि आपने ना फ्लोट कर रखा है, जितना ऊपर जाना है जाए कोई दिक्कत नहीं है, नीचे जाना नीचे जाए कोई दिक्कत नहीं है। तो रुपया अपने आप से डेप्रिशिएट और एप्रिशिएट हो रहा है as per the market forces. चलो सर ये बात तो समझ आई। फिर एक वर्ड सर आपने और यूज किया है, वो क्या है आपका, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट। क्या यूज किया है आपने, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट। इसका क्या अर्थ है सर? इसका अर्थ ये है कि लेट से जैसे मान लो अगर हमारा सेंट्रल बैंक, जैसे आरबीआई की बात कर लो, अगर हमारा आरबीआई तय करे, क्या तय करे, अगर वो ये तय करे कि भैया एक डॉलर मतलब सत्तर रुपये, नो इफ नो बट, एक डॉलर सत्तर रुपये है तो सत्तर ही है। तो यहाँ पर क्या हुआ, आपके सेंट्रल बैंक ने ना खुद डिसाइड कर लिया कि आखिर एक डॉलर कितने में मिलेगा। तो सेंट्रल बैंक यहाँ पे चीज़ों को मेंटेन कर रहा है, इसको बोलते हैं फिक्स्ड। फिक्स हो गया ना, वन डॉलर इक्वल टू सेवेंटी, बस बात खत्म, ना ही ऊपर जाएगा ना ही नीचे जाएगा, इतना ही रहेगा। अब आपके दिमाग में आएगा सर ऐसा कैसे ये रख पा रहा है, वन डॉलर इक्वल टू सेवेंटी कैसे कर रहा है, ऊपर नीचे कैसे क्यों नहीं हो पा रहा? क्योंकि देखो पिछले चैप्टर के अंदर ना मैंने आपको बताया था रिजर्व्स के बारे में। होता क्या है ना, इनके पास फॉरेक्स reserves होते हैं, ठीक है ना। तो जब कहीं ना कहीं मान लो हमारा जैसे रुपया है, अगर लेट से वो नीचे आने लगे तो क्या हो रहा है, रुपया नीचे गिर रहा है, तो क्या करेगा सेंट्रल बैंक? सेंट्रल बैंक कहीं ना कहीं उसको कंट्रोल करने की कोशिश करेगा। वो या तो हो सकता है कि जो रुपये की सप्लाई बढ़ा दे, सप्लाई बढ़ा देगा तो कहीं ना कहीं जो उसकी, सॉरी सप्लाई नहीं, समझना इस बात को क्या कह रहा हूँ मैं कि one dollar equal to let's say seventy है, अगर मान लो रुपया बहुत नीचे आने लग गया, रुपये की हालत खराब होगी, तो ये क्या शो कर रहा है, ये शो कर रहा है कि डॉलर बहुत मजबूत है और रुपया बड़ा कमज़ोर है। डॉलर मजबूत क्यों हुआ होगा, इसीलिए हुआ होगा ना कि डॉलर की डिमांड ज़्यादा है।
पर सप्लाई कम है। तो हो सकता है कि सेंट्रल बैंक क्या करे, जो डिमांड बढ़ी हुई है पर सप्लाई कांस्टेंट है या सप्लाई कम है, वो सप्लाई को बढ़ा सकता है, नहीं बढ़ा सकता? बिल्कुल। इसके पास तो अपने रिजर्व्स पड़े हुए हैं ना, फॉरेक्स रिजर्व्स, उसमें से रिजर्व्स में से डॉलर को यूज करेगा, मार्केट में और डॉलर आएंगे, मार्केट में और डॉलर आएंगे तो क्या होगा, मार्केट में डॉलर की सप्लाई बढ़ जाएगी, सप्लाई बढ़ जाएगी तो कहीं ना कहीं डिमांड बीट हो जाएगी, तो जो आपका डॉलर मजबूत हो रखा था ना वो अब मजबूत नहीं रहेगा, और हमारा जो रुपया कमज़ोर हो रखा था वो कमज़ोर नहीं रहेगा। तो इस तरह से क्या होता है, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट्स के माध्यम से ना यहाँ पर एक चीज़ कंट्रोल कर ली जाती है कि वन डॉलर इक्वल टू सेवेंटी मतलब सेवेंटी। इंडिया में चलता नहीं है, पर मैं सिर्फ आपको समझा रहा हूँ कि this is how it works, fixed exchange rate और आपका जो फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट होता है। दिक्कत इसमें यही आती है कि सेंट्रल बैंक के पास ना बहुत सारा पैसा होना चाहिए, बहुत अच्छा खासा फॉरेक्स रिजर्व होना चाहिए, तभी वो इस चीज़ को मेंटेन कर पाएगा। अदरवाइज इसको मेंटेन करना अपने आप में बड़ी दिक्कत आती है। नहीं तो क्या होगा, आपके रुपी को, आपके जो करेंसी है उसको डेप्रिशिएट या फिर उसको डीवैल्यू करना पड़ेगा। तो पॉइंट पता क्या है, जब हम बात करेंगे फिक्स्ड एक्सचेंज रेट की, यहां पर हम जो वर्ड यूज करेंगे वो होगा करेंसी डीवैल्यू या फिर करेंसी रीवैल्यू करना। रीवैल्यूएशन, डीवैल्यूएशन, ये वर्ड्स जो है ना वो आपके फिक्स्ड एक्सचेंज रेट के साथ आते हैं। क्योंकि आप समझो, जब मैंने वर्ड यूज किया था डेप्रिशिएट और एप्रिशिएट, तब मैंने क्या बोला था कि सप्लाई डिमांड के हिसाब से अपने आप रुपया ऊपर नीचे हो रहा है, तब हम यूज करते थे वर्ड क्या, डेप्रिशिएट और एप्रिशिएट। पर अगर मैं ये बोलूं कि हमने खुद अपने मन मर्जी से उसको ऊपर कर दिया, रुपये को मजबूत कर दिया या रुपये को नीचे गिरा दिया, तो उसको बोलेंगे रीवैल्यू या डी वैल्यू करना, यानी कि रीवैल्यूएशन या डी वैल्यूएशन। अब आपके दिमाग में आएगा सर क्या करेंसी, क्या कुछ कंट्रीज हैं जो ज़बरदस्ती अपने करेंसी को डी वैल्यू करती हैं? आंसर इज येस। जैसे चाइना के ऊपर ना अक्सर ये आरोप लगता है, क्या आरोप लगता है चाइना के ऊपर कि वो अपनी करेंसी को ना क्या कर रही है, डी वैल्यू कर रही है, नीचे गिराने की कोशिश कर रही है। अब आप लोगों के दिमाग में आएगा तो चाइना क्यों डी वैल्यू कर रही है अपनी करेंसी को? खुद बताओ, क्या हम पढ़ के नहीं आए कि जब अपनी करेंसी नीचे जाती है तो क्या होता है, एक्सपोर्टर खुश होते हैं। याद है ना वैभव का एग्जाम्पल, वैभव कैसे खुश हुआ था जब करेंसी नीचे आ गई थी? बिल्कुल सर वो तो याद है। जब ये चीज़ होती है तो फ़ायदा हुआ था एक्सपोर्टर को, बिल्कुल। तो अगर चाइना ये चाहता है कि अपने एक्सपोर्ट्स को बूस्ट करना, अगर वो चाहता है कि एक्सपोर्ट ज़्यादा से ज़्यादा करे, तो उसका एक तरीका क्या है, अपनी करेंसी को डी वैल्यू कर लेना। तो चाइना के ऊपर ना अक्सर ये इल्ज़ाम लगता है कि वो ज़बरदस्ती अपनी करेंसी के साथ ना छेड़खानी करता है ताकि अपने जो एक्सपोर्ट्स हैं ना वो उसको बूस्ट कर पाए।
तो ये बात भी आपको यहाँ पे पता होनी चाहिए कि मतलब फिक्स्ड एक्सचेंज रेट और फ्लेक्सिबल के बीच में फ़र्क क्या होता है। यहाँ पर आप देख पाओगे तो इस तरह से आपका ना एक्सचेंज रेट इस तरह से टाई कर दी जाती है, मतलब इस तरह से फिक्स कर दी जाती है किसी चीज़ के साथ, उसको बोलते हैं क्या, फिक्स्ड एक्सचेंज रेट। फ्लेक्सिबल के हिसाब से आपका ऊपर नीचे ये चीज़ होती रहती है based on demand and supply, ठीक है। तो जब भी हम बात करेंगे फ्लोटिंग एक्सचेंज रेट की, यहाँ पर बात होगी आपकी एप्रिसिएशन और डेप्रिसिएशन की। Whereas on the other hand जब हम बात करेंगे किसकी, जब हम बात करेंगे आपके फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम की, तो यहाँ पर बात किसकी होगी, डीवैल्यूएशन और रीवैल्यूएशन की। आई होप ये बात आपको समझ आ गई। मीनिंग मैंने आपको समझा ही दिया इन सभी चीज़ों का, ये लिखा भी हुआ है यहाँ पे कि एप्रिसिएशन क्या होती है, मार्केट फोर्सेस के ऊपर होती है, ठीक है ना। जो रीवैल्यूएशन होती है वो गवर्नमेंट ऑर्डर या फिर आपका आरबीआई सेंट्रल बैंक उनके हिसाब से होती है। एप्रिसिएशन आपकी फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंदर होती है, आपकी सॉरी रीवैल्यूएशन जो होती है वो आपके फिक्स्ड एक्सचेंज रेट सिस्टम के अंतर्गत होती है। मीनिंग दोनों का लगभग सेम ही है कि आपकी डोमेस्टिक करेंसी की जो वैल्यू है ना वो कहीं ना कहीं यहाँ पे बढ़ रही है इन दोनों केसेस के अंदर, ठीक है। अब आपके दिमाग में आएगा सर दुनिया में क्या चलता है, क्या फ्लेक्सिबल चलता है या फिक्स्ड चलता है? देखो दोनों के ना अपने अपने कुछ फ़ायदे हैं, फ्लेक्सिबल के भी फिक्स्ड के भी। तो दुनिया ना कहीं ना कहीं बीच में है। वो कैसे? दुनिया कुछ इस तरह से बीच में है जहां हम बात करते हैं किसकी, ये वर्ड ध्यान में रखना किसका, मैनेज्ड फ्लोट या डर्टी फ्लोट। क्या मतलब है इस चीज़ का? इसका मतलब बहुत ही सिंपल सा है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको रुपए के टर्म्स में समझाता हूँ। जैसे लेट्स से वन डॉलर आज सेवेंटी रुपीज़ है, ठीक है। तो हमारा जो सेंट्रल बैंक है ना, जो आरबीआई, वो ना इसके साथ छेड़खानी नहीं करेगा। बोलता ठीक है यार वन डॉलर सेवेंटी है या एट्टी मान लेते हैं नेट से कि वन डॉलर आज एट्टी है, कोई दिक्कत नहीं है, वो ज़्यादा हस्तक्षेप इसमें करेगा नहीं। पर पता क्या करेगा, वो ध्यान में रखेगा। क्या ध्यान में रखेगा? वो देखेगा कि यार रुपया ना इतना भी मजबूत ना हो जाए कि वो पचहत्तर से नीचे आ जाए, मतलब पचहत्तर से भी मतलब इस साइड आ जाए, और इतना भी नीचे ना गिर जाए कि वो एट्टी फाइव के भी बियॉन्ड चला जाए। तो यहाँ पर पता क्या कर रहा है आरबीआई, एक रेंज मेंटेन करने की कोशिश कर रहा है। फिर ऐसा क्यों कर रहा है, खुद समझो। अगर मान लो ये इस तरह से नहीं होगा तो पता क्या होगा, हमारा रुपये कभी अचानक ऊपर कभी अचानक नीचे, उससे क्या होगा, उससे कभी एक्सपोर्टर खुश कभी निराश, कभी इंपोर्टर खुश कभी इंपोर्टर निराश। तो जब थोड़ी ना इस तरह से स्टेबिलिटी होती है कि चिंता मत करो यार, ना रुपया ज़्यादा ऊपर जाएगा ना रुपया ज़्यादा नीचे जाएगा, तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आती बीइंग एक्सपोर्टर और इंपोर्टर। अदरवाइज आप खुद सोचो, कभी आप बाहर से चॉकलेट मंगा रहे हो, कभी वो चॉकलेट सस्ती आ रही है, कभी अचानक से बहुत उसके प्राइस बढ़ गए, कभी फिर सस्ते हो गए, तो बहुत इंस्टेबिलिटी हो जाएगी। ऐसे ही हर एक वस्तु आप जो मंगा रहे हो, अगर मान लो ये आईपैड के दाम ही आज कुछ है, कल कुछ और हो जाए, परसों कुछ और हो जाए, तो कहीं ना कहीं आपको भी बहुत मुश्किल आएगी। तो अगर चीज़ों के अंदर ना एक स्टेबिलिटी चाहिए हो तो वहाँ पर एक्सचेंज रेट के अंदर भी कुछ हद तक स्टेबिलिटी चाहिए। तो हम बोल रहे हैं यार कि ठीक है, हम इसको कंट्रोल नहीं कर रहे, वन डॉलर एट्टी है, ऊपर नीचे हो सकता है थोड़ा बहुत, पर हम कोशिश करेंगे कि बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे ना हो। हम ठीक है मानते हैं मार्केट फोर्सेस के हिसाब से चीज़ें वर्क करनी चाहिए, डिमांड एंड सप्लाई के हिसाब से चीज़ें वर्क करें, पर इतना भी ना हो कि बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन हो जाए एंड उसका नेगेटिव इंपैक्ट हमारे इंपोर्टर और एक्सपोर्टर के ऊपर आए। हम इस बात को भी ध्यान में रखते हैं। तो यहाँ पर मैंने क्या बोला आपको, central bank can intervene when there is too much volatility और अनसर्टेनिटी। अगर चीज़ें बहुत अनसर्टेन है, बहुत वोलेटिलिटी है, वोलेटिलिटी मतलब उतार चढ़ाव अगर बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पर सेंट्रल बैंक आपका इंटरवीन कर सकता है, ठीक है ना। तो क्या बात हुई यहाँ पे, बात ये हुई कि जनरली, जनरली आपकी जो मार्केट होती है ना, वही इन चीज़ों को यहाँ पे डिटर्मिन करती है। Market force determine the exchange rate, but RBI क्या कर सकती है, आरबीआई कैन सेल और बाय डॉलर्स, या तो डॉलर्स बाय कर लेगी या सेल कर लेगी, ताकि जो आपके एक्सचेंज रेट है उसको हम एक पर्टिकुलर रेंज के बीच में मेंटेन कर पाएँ। ये बात भी आपको आई होप यहाँ पे समझ आ गई होगी। क्या ये बात सबको क्लियर है? ठीक है, ठीक है, परफेक्ट परफेक्ट। चलते हैं आगे। एक छोटा सा टॉपिक और है जिसको बोलते हैं हम इंपोर्ट कवर। इंपोर्ट कवर बहुत ही सिंपल सा है। इसकी ना एक बार डेफिनेशन पूछी हुई यूपीएससी ने प्रीलिम्स के अंदर कि इंपोर्ट कवर होता क्या है। इसका मतलब समझना, मतलब इसका बहुत ही सिंपल होता है कि लेट से जस्ट एक चीज़ इमेजिन करो, मान लो आप एक महीने के अंदर ना कुछ प्रोडक्ट्स मंगाते हो ऑन एन एवरेज, बिल्कुल ठीक बात है। लेट से आप बाहर से मंगाते हो हर महीने दस बिलियन डॉलर के प्रोडक्ट, कितने के? दस बिलियन डॉलर का आप इंपोर्ट करवाते हो, ओके सर। और आपके पास कुछ पैसा रिजर्व में पड़ा हुआ है, foreign exchange रिजर्व जो जो मैंने मतलब डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर के अंदर, आपके पास फॉरेक्स रिजर्व पड़े हुए हैं और लेट से वो सौ बिलियन डॉलर है। कितने? सौ बिलियन डॉलर। मैंने क्या बोला, आपके पास तिजोरी में कितना पड़ा हुआ है? हंड्रेड बिलियन डॉलर। और आपके पास <clears throat> जो आप एक महीने के अंदर इंपोर्ट करते हो वो कितना है? आप बोलोगे सर दस बिलियन। तो क्या आप मुझे ये बताओगे कि फॉरेक्स रिजर्व की मदद से आप कितने महीने तक इंपोर्ट कर सकते हो? आप बोलोगे सर बड़ा सिंपल है, हर महीने दस बिलियन डॉलर चाहिए होते हैं, हमारे पास सौ बिलियन डॉलर है तो दस महीने चलेगा, कोई डाउट ही नहीं है। इसी दस महीने को क्या बोलते हैं? इंपोर्ट कवर। यानी कि कितने महीनों तक आप इंपोर्ट करवा सकते हो using your foreign exchange reserves, इसी को बोलते हैं क्या? इंपोर्ट कवर। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है सर, इस कहाँ पे इसको यूज़ करेंगे? देखो आप खुद सोचो, मान लो आप एक महीने के अंदर बाहर से बहुत सामान मंगाते हो, बहुत सामान मंगाते हो, पर आपके फॉरेक्स रिजर्व में आपके पास है ही नहीं, तो क्या दिक्कत आएगी? कल को जब आपको कुछ पैसा या सॉरी तो कल को जब कुछ सामान आपको बाहर से मंगाना पड़ेगा ना, आप मंगा ही नहीं पाओगे क्योंकि आपकी तिजोरी में पैसा पड़ा ही नहीं हुआ। तो ये दिक्कत आती है। बट अगर आपके पास ठीक ठाक तिजोरी में पैसा पड़ा हुआ है तो आप काफ़ी सारे महीनों के लिए आप निश्चिंत हो यार कोई दिक्कत नहीं, बाहर से सामान आ रहा है हम मंगा लेंगे, कोई दिक्कत ही नहीं है। अदरवाइज कल को ऐसा हो सकता है कि आपको ना बाहर से तेल मंगाना हो, और तेल तो चाहिए देश को चलाने के लिए, पर आपकी तिजोरी में पैसा है ही नहीं, सिर्फ पाँच दिन का पैसा है। तब आपको पता लगेगा यार हालत बहुत ख़राब है। तो इस तरह से इंपोर्ट कवर हमें शो करता है कि कितने महीने तक हम अपना ना काम चला सकते हैं इस फॉरेक्स रिजर्व्स की मदद से। ये चीज़ बताती है आपका इंपोर्ट कवर। ठीक है, गुड गुड गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जिसका नाम क्या है, नीर और रीर। ये टॉपिक कई बार बच्चों को काफ़ी कंफ्यूज कर देता है, बट मेरी कोशिश रहेगी इसको मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करके आपको समझा पाऊँ। ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ इमेजिन करना। सर क्या इमेजिन करें, जैसे मान लो <clears throat> one dollar equal to seventy था, ठीक है, कल को लेट से one dollar equal to eighty हो गया, तब हम पता है कि यार हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे सर जो रुपी है ना, जो रुपया है वो कहीं ना कहीं नीचे गिर गया है, वो डेप्रिशिएट कर गया है एज कंपेयर टू डॉलर। बात आपकी सही है, पर क्या हम इससे ये इमेजिन कर पा रहे हैं कि एक्चुअल में हुआ क्या है? क्या रुपया नीचे गिर गया है या रुपया कमजोर हुआ है, या फिर ऐसा भी तो हो सकता है आप बोलोगे सर डॉलर मजबूत हो गया। ये बोल सकता हूँ बिल्कुल, हमें नहीं ना पता कि रुपया, चलो रुपया मैंने ये मान लिया कि डॉलर के मुकाबले रुपया कमजोर हुआ है, पर मुझे ये भी तो जानना चाहिए ना कि रुपया ने पाउंड, आपके जो और येन हो गया या और दुनिया भर की जो और करेंसीज हैं उनके हिसाब से हमने कैसा परफॉर्म किया, वो पता लगेगा ना, असली इंफॉर्मेशन तो वो देगा। यहाँ पर तो हमने क्या किया, सिर्फ और सिर्फ डॉलर को देखकर, सिर्फ एक बंदे को देख के हमने रुपए की करेक्टर के ऊपर जज कर दिया। ऐसा ही कर रहे हैं कि सिर्फ एक चीज़ को हमने देख के हमें लगा कि यार रुपया तो डॉलर के मुकाबले कमज़ोर हो रहा है तो रुपया खराब चीज़ हो रही है। पर भैया एक इंस्टेंस देख के थोड़ी हम पूरी इन्फॉर्मेशन दे पाएंगे। हो सकता है ना कि डॉलर के अंदर कुछ बहुत अच्छी चीज़ हुई हो, इस वजह से डॉलर आगे बढ़ा हो, हमने हो सकता है कुछ खराब किया ही ना हो, डॉलर ने बहुत अच्छा परफॉर्म कर दिया हमसे। तो हमें सिर्फ डॉलर के कॉन्टेक्स्ट में नहीं देखना, हमें डॉलर के साथ साथ कुछ और करेंसीज के साथ भी हमें इस चीज़ को देखना पड़ेगा, तभी हम प्रॉपर आउटपुट बता पाएंगे, प्रॉपर हमें पास, हमारे पास प्रॉपर इंफॉर्मेशन हो पाएगी। तो यहाँ पर पता क्या होता है, आप लोग फिर ये सोचोगे सर ऐसा करते हैं कि ना रुपी, रुपी का हम ये देखते हैं कि रुपी दुनिया भर की करेंसी, चाहे डॉलर हो गया, जितने भी हज़ारों करेंसीज आती हैं दुनिया भर में, उन सबके साथ एक एक करके देखते रहते हैं कि रुपी ने डॉलर के साथ कैसा परफॉर्म किया, रुपी ने येन के साथ कैसा परफॉर्म किया, रुपी ने यूरो के साथ कैसा किया, पाउंड के साथ कैसा किया, स्विट्जरलैंड की करेंसी के साथ कैसा किया, सो एंड सो फोर्थ। पर आप खुद बताओ क्या ये चीज़ पॉसिबल है कि हम सारी करेंसी के साथ रुपये को चेक करें? नहीं सर, ऐसा तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो हमें ना कुछ करेंसीज लेनी पड़ेंगी, कुछ पाँच छः करेंसीज हम लेंगे, उनके साथ देख लेंगे कि रुपए का क्या रिश्ता रहा है। उस रिश्ते की वजह से हमें एक आइडिया लग जाएगा कि रुपया ऊपर गया है या रुपया नीचे गया है। क्या ये बात समझ पाए हो? मैं आपको और एग्जांपल समझाता हूं, अगर आप नहीं समझ पाए इसको समझना। अगर मैं आपसे पूछता हूं कि क्या मार्केट में महंगाई है, मैंने क्या पूछा? मैंने पूछा क्या मार्केट में महंगाई है। आप पता क्या कर रहे हैं, आपने बोला कि सर ये बोतल है आपके पास, ये बोतल पिछले महीने सौ रुपये की थी, इस महीने दो सौ रुपये की हो गई। आप बोल दोगे सर महंगाई हो गई है, पर क्या ये लॉजिकल एस्टिमेट है? आप बोलोगे नहीं यार, एक एक बॉटल, सिर्फ एक बॉटल के बेसिस के ऊपर आपने बोल दिया कि मार्केट में महंगाई है, ऐसे थोड़ी करोगे। दूसरा बंदा आता है मेरे पास, वो बोलता है सर एक काम करते हैं, जितने भी प्रोडक्ट्स हैं सबका देखते हैं। आप बोलोगे सर मोबाइल का भी देख लेते हैं, मोबाइल महंगा हुआ। आप बोल दो सर आईपैड का देख लेते हैं, आप बोलो सर बॉटल का देख लेते हैं, लैपटॉप का देख लेते हैं, ये चेयर का देख लेते हैं, ये प्रोजेक्टर का देख लेते हैं, लाइटों का देख लेते हैं, वहाँ पे एक और पीसी पड़ा हुआ उसको देख लेते हैं, ये एसी का देख लेते हैं। क्या ये चीज़ पॉसिबल है? आप बोलोगे सर ये भी पॉसिबल नहीं है, मार्केट में तो हज़ारों लाखों ही आइटम्स है, हर किसी चीज़ का देखने लग जाएंगे तो वो भी बड़ी दिक्कत आएगी। तो पॉइंट आप समझ पाए हो ना? मैं एक बॉटल के हिसाब से देख पा रहा हूं कि मार्केट में महंगाई है, ना ही मैं लाखों आइटम्स को देख पाऊंगा क्योंकि वो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो हमें पता क्या करना पड़ेगा, हमें एक सर्टेन सेट ऑफ गुड्स लेने पड़ेंगे। मैं यहां पर ना एक बास्केट बना दूंगा, उस बास्केट के अंदर कुछ चीजें डिफाइन कर दूंगा कि यार ये छह सात आइटम्स हैं, इन छह सात आइटम्स को आप देखो, मान लो ये दस आइटम्स ले लेते हैं, ये दस आइटम्स हैं, एग्जाम्पल समझा रहा हूं कि मान लो ये दस आइटम्स हैं, इन दस आइटम्स को ट्रैक करो, क्या इन दस आइटम्स का दाम बढ़ा कम हुआ, उसके हिसाब से ना मुझे एक आइडिया लग जाएगा कि मार्केट में क्या महंगाई है या नहीं है। क्या ये लॉजिक समझ आया? बिल्कुल ठीक बात है। उसी तरह से अगर हमें ये बताना है कि भैया रुपया कमजोर है या रुपया क्या हो रहा है, ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, तो ना ही हम सिर्फ डॉलर को देख के ये बता पाएंगे कि रुपया ऊपर जा रहा है या रुपया नीचे जा रहा है, और ना ही हजारों करेंसी के साथ कंपैरिजन हमारे लिए पॉसिबल है। तो हम पता क्या करते हैं, हम एक इंडेक्स बना लेते हैं, उसी इंडेक्स का नाम है क्या, नीर। समझता समझाता हूं, जैसे फॉर एग्जांपल समझना इस बात को, जैसे आपने पांच छह करेंसीज देख ली, मान लो जैसे आपने एक ले लिया डॉलर, ठीक है, उसके अलावा आपने लेट से ले लिया यूरो, उसके अलावा आपने चाइनीज जो जापानीज येन होता है, चाइनीज का जो युआन या रेनमिनबी होता है वो ले लिया, आपने हांगकांग का ले लिया, या एक आधा कोई और जो आप लेना चाहते हो, इस तरह से आपने मान लो पांच छह ले लिए, एक हांगकांग का ले लिया और एक आपका लेट से ब्रिटिश पाउंड ले लिया, ठीक है। अब ये तो आपने ले लिए इस तरह से छह करेंसी ले ली, मैं छह करेंसी के साथ कंपैरिजन करना चाहता हूं, चलो ठीक बात है। अब पता क्या करोगे, अब आप देखोगे क्या, अब आप ये नोटिस करोगे कि लेट से जस्ट इमेजिन करना कि लेट से आज वन डॉलर क्या है, अस्सी रुपये, तो क्या आप वन रुपी बता सकते हो मुझे? आप लिखोगे सर वन रुपी है वन बाई एटी डॉलर्स, जिसको आप क्या लिख सकते हो, जिसको आप लिख सकते हो zero point zero one two five dollar. तो बेसिकली ना आपने क्या किया, रुपए को डॉलर की फॉर्म में लिख दिया zero point zero one two five. उसी तरह से आप क्या करोगे, रुपए को यूरो की फॉर्म में, येन की फॉर्म में, इन सभी फॉर्म्स में लिख दोगे, जैसा मैंने आपको रुपए को आपको डॉलर की फॉर्म में लिख के दिया। चलो ठीक है, अब पता क्या करोगे, अब आप देखोगे कि यार जो भारत है वो कितना ट्रेड किस कंट्री के साथ कर रहा है। लेट्स से हमारा ज़्यादातर ट्रेड हो सकता है डॉलर के अंदर हो, तो हमने इसको वेट दे दिया चालीस परसेंट, उसी तरह से इसको दे दिया बीस परसेंट। ऐसे करते करते ना हमें सबको मिला के सौ परसेंट देना होता है, ठीक है। मान लो इसको पंद्रह परसेंट कर दिया और इसको पाँच परसेंट कर दिया। अब ये क्या है, ये वेटेड एवरेज है। डॉलर के अंदर हम ज़्यादा ट्रेड करते थे, ज़्यादा सामान भेजते जाते थे, तो डॉलर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे दी। हांगकांग के अंदर हम ज़्यादा सामान भेजते थे, मैंने उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे दी। तो यहाँ पर पता क्या किया मैंने, वेटेड इनको वेट देने की कोशिश करी है। अब इनके वेट के हिसाब से इनकी जो भी एक्सचेंज रेट थी इसको मैंने मल्टीप्लाई कर दिया, तो यहाँ पर मेरे पास कुछ नंबर आएगा, इसके को नंबर को मल्टीप्लाई कर दिया, इस तरह से ना मेरे पास टोटल छह नंबर आ जाएंगे। उनका जब मैं ऐड करूंगा ना तो अब मैं बता पाऊंगा क्या, मैं बता पाऊंगा कि रुपी की वैल्यू एक्चुअल में है क्या। समझ पाए हो? यहां पर आप समझो, अगर मैं ये बोल दूं ना वन डॉलर इक्वल टू एटी या फिर वन रुपी इक्वल टू इतने डॉलर्स, वो सिर्फ रुपी और डॉलर का कंपैरिजन हुआ। सेम चीज मैं रुपी और यूरो की कंपैरिजन कर सकता हूं, रुपी और येन की, रुपी और युआन की, इस तरह से। अब ये छह कंट्री के साथ मैंने यहाँ पे कंपैरिजन कर दिया। अब सबको एक जगह पे इकट्ठे लेकर आना है, तभी मेरे पास कोई नंबर आ पाएगा। बिल्कुल, वो कैसे करूंगा, मैंने इनको इंपॉर्टेंस दे दी कि हम ट्रेड ज़्यादा डॉलर के अंदर कर रहे हैं तो डॉलर को ज़्यादा इंपॉर्टेंस, इसको कम इंपॉर्टेंस, इसको और भी कम, इस तरह से, so on and so forth. तो इनको इनकी इंपॉर्टेंस के हिसाब से इनकी जो भी वैल्यू थी रुपी के टर्म्स के अंदर, उसको जब मैं मल्टीप्लाई करूंगा, उनका जब मेरे पास एक सम आ जाएगा ना, तो वो क्या बताएगा मुझे, वो ये बताएगा कि रुपी की एक्चुअल में वैल्यू है क्या इन सभी करेंसीज की टर्म्स के अंदर, सिर्फ एक करेंसी के अंदर नहीं, इन छह करेंसीज के टर्म्स के अंदर। तो मेरे पास ना वन रुपी की कुछ वैल्यू आ जाएगी, उसी वैल्यू को मैं क्या बोलता हूं, नीर, नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट। समझ गए इस बात को? अब ये रुपए की टर्म्स में, मतलब रुपी की वैल्यू आ गई है इन छह करेंसीज की टर्म्स के अंदर। अब मुझे बताओ कि लेट से ये नीर बढ़ गया, क्या हो गया? अगर इमेजिन करो, इमेजिन करो कि लेट से नीर तो सब समझ आ गया, ठीक है, जिनको नहीं समझ आया एक रिक्वेस्ट रहेगी, प्लीज दोबारा से एक बार ना ये वाला पोर्शन आप दोबारा देख लेना, ठीक है। तो नीर तो सब समझ आ गया कि नीर हमारा चलो निकल जाएगा वेटेड एवरेज के हिसाब से, ठीक है। अगर मान लो जस्ट टेक एन एग्जांपल कि नीर बढ़ जाता है, अब आप खुद सोचो, नीर यहाँ पे बढ़ गया, नीर बढ़ने का मतलब क्या होगा, कहीं ना कहीं जो डॉलर है ना वो डॉलर अकॉर्डिंगली चेंज हो गया। तो यहाँ पर अगर एक चीज इमेजिन करो, नीर बढ़ेगा कब? आप बोलोगे सर नीर तब बढ़ेगा अगर मान लो वन डॉलर की वैल्यू सिक्सटी होगी। वन डॉलर की जैसी वैल्यू सिक्सटी होती है ना, तो रुपए की जो वैल्यू थी डॉलर की टर्म्स के अंदर कहीं ना कहीं वो बढ़ जाएगी, और वो बढ़ जाएगी तो अकॉर्डिंगली नीर बढ़ेगा। तो एक्चुअल में ना नीर बढ़ने का मतलब क्या होता है, हमारा जो रुपया है ना वो एप्रिशिएट कर गया। अब आप बोलोगे सर किसके कॉन्टेक्स्ट में एप्रिशिएट किया? अरे मैंने बोला इन सभी करेंसी के टर्म्स के अंदर, क्योंकि देखो मुझे ये बताना है कि रुपया ऊपर जा रहा है या रुपया नीचे जा रहा है, सिर्फ डॉलर को देख के नहीं बता पाऊंगा। तो मैंने सबको इंपॉर्टेंस दी, यहाँ छह पर्टिकुलर करेंसीज को इंपॉर्टेंस दी, उसके हिसाब से मेरे पास एक वैल्यू आ गई जिसका नाम मैंने नीर रखा। उसके हिसाब से मैंने देखा कि बाद में उस नीर के अंदर क्या बदलाव आ रहा है, क्या वो नंबर बढ़ रहा है, क्या वो नंबर कम हो रहा है। अगर वो नंबर बढ़ेगा इसका मतलब रुपया मजबूत हो रहा है, अगर नीर नीचे आएगा, अगर नीर नीचे गिरेगा इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब हो जाएगा सर कि रुपया जो है हमारा वो कमज़ोर हो रहा है। और कमज़ोर होना रुपया का या रुपये का मजबूत होना, इसका लिंकेज आप ट्रेड के साथ जानते ही हो कि जब कोई चीज़ डेप्रिशिएट होती है उसका क्या फ़ायदा होता है, और जब कोई चीज़ एप्रिशिएट होती है उसका क्या फ़ायदा होता है। ठीक है, ये बात हमें पता होनी चाहिए। चलो ठीक है, मतलब नीर का बढ़ना इस रुपये का एप्रिसिएशन एंड नीर का कम होना इस रुपये का डेप्रिसिएशन। अब एक चीज़ और दिमाग में आती है, सर नीर तो चलो समझ आ गया, ये रीर की बात क्या होती है जो कई बार हम आर डबल ई आर सुनते हैं, उसका अर्थ क्या होता है? देखो एक्चुअल में ना मैंने आपको नॉमिनल रियल ये सब पहले भी बताया था। एक्चुअल में ना जो जिनको नीर की फुल फॉर्म नहीं पता, मैं नीर की फुल फॉर्म बताता हूँ। नीर होता है आपका नॉमिनल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट। उसी तरह से जब मैं बात करता हूँ रीर की, वो होता है रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट। ठीक है, अब जब याद करो मैंने आपको कई बार नॉमिनल रियल पढ़ाया हुआ है, nominal interest rate, real interest rate, वहां पर मैंने आपको पढ़ाया था। तो दरअसल में ना जब हम बात करते हैं रीर और नीर की, तो रीर के अंदर ना हम क्या देखते हैं, जब मैं नीचे वाले की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर ना हमने इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट भी देखते हैं। नीर के अंदर ना इन्फ्लेशन वगैरह थोड़ी कंसिडर किया कहीं पर भी नहीं किया, पर अगर मान लो आप इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट भी देखते हो तो इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट इंक्लूड करने के बाद, महंगाई का इफेक्ट इंक्लूड करने के बाद आप क्या निकालते हो, आप निकलते हो अपने रीर के ऊपर, रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट के ऊपर आप पहुंच जाते हो। तो ये चीज़ होती है नीर और रीर के बीच का फर्क। क्या ये बात समझ आई? एक आखिरी चीज़ आपको और भी ध्यान में रखनी है कि लेट से लेट से आपका जो नीर है लेट से, आपका लेट से जो नीर है ना वो रीर से कम है। क्या है आपका जो रुपी का जो नीर है लेट से वो रीर से कम है। इसका अर्थ पता क्या होगा? इसका अर्थ ये है कि इन्फ्लेशन इंडिया के अंदर ज़्यादा है। क्या होता है इसका मतलब? इसका मतलब ये होता है कि inflation in India is more. किनसे ज़्यादा है? जो बाकी कंट्रीज की मैं बात कर रहा था उनसे ज़्यादा है। ये बात आपको यहाँ पे ध्यान में रखनी है नीर और रीर के कॉन्टेक्स्ट के अंदर। फर्क समझ आया? नीर का अर्थ मतलब इतना सा है कि आपको देखना था कि रुपया क्या हो रहा है, तो सिर्फ डॉलर देखना ज़रूरी नहीं है, डॉलर के अलावा और भी हम करेंसीज को देखेंगे। सारी करेंसीज करेंसीज को भी नहीं देख सकते, तो हमने एक सेट ऑफ करेंसीज ली, जैसे छः करेंसीज मैंने यहाँ पे ली, उन करेंसीज के हिसाब से देखा इसको हम कितना ट्रेडिंग करते हैं। तो हंड्रेड परसेंट को हमने इस तरह से छः पार्ट्स में डिवाइड कर दिया डिपेंडिंग अपॉन हमारा किसके साथ कितना इंपॉर्टेंस था। तो उसके हिसाब से जो वैल्यू आएगी उसी को बोलते हैं नीर। यहाँ पर आप डेफिनेशन देख पाओगे, NIR is a measure of value of a currency against a weighted average of several foreign currency. वो तो परसेंटेज थी ना, चालीस परसेंट बीस परसेंट, वो क्या है आपकी वेटेड एवरेज। तो उस तरह से आप अपने डॉलर की वैल्यू निकालने, सॉरी रुपीस की वैल्यू निकालने की कोशिश कर रहे हो। जैसे जैसे नीर की वैल्यू बढ़ती रहती है वो क्या दिखाता है कि आपका रुपया जो था, जो आपका रुपीस था, वो कहीं ना कहीं अप्रिशिएट कर रहा है। नीर का कम होना दिखा रहा है कि रुपया आपका डेप्रिशिएट कर रहा है। तो ये कुछ फर्क आपको पता होने चाहिए। रीर का मतलब भी मैंने आपको समझा दिया। रीर के अंदर क्या होता है, ये आपको फॉर्मूला ध्यान में रखने की जरूरत नहीं है, बट आपको मीनिंग पता होना चाहिए। रीर का मतलब क्या होता है? रीर का मतलब होता है <clears throat> रीर का मतलब यहाँ पे होता है क्या कि यहाँ पर आपने चीज़ों को एडजस्ट किया है सीपीआई इन्फ्लेशन के हिसाब से, ठीक है ना। जब आप नीर को एडजस्ट कर देते हो एज पर इन्फ्लेशन लेवल, तब वो क्या बन जाता है, आपका रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट यहाँ पे बन जाता है। तो जैसे ही आपका रीर कम होगा, इसका मतलब क्या है, हमारा रुपया कमजोर हो रहा है। रीर कम होने का, चाहे नीर कम होना रीर कम होना, क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है रुपया कमजोर हो रहा है। रुपया कमजोर हो रहा है तो एक्सपोर्टर खुश। ऑन द अदर हैंड नीर और रीर का बढ़ना, ये क्या दिखा रहा है, रुपया अप्रिशिएट कर रहा है। रुपया अप्रिशिएट कर रहा है तो इंपोर्टर्स खुश है ना, और एक्सपोर्टर नाराज। तो ये फर्क आपको यहाँ पे पता होना चाहिए। क्लियर है? एक काम करते हैं, इसके बेसिस के ऊपर कुछ क्वेश्चन ट्राई कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये यूपीएससी 2022 में हमसे पूछा गया, ये कह रहा है, ये कह रहा है जैसे ही आपका नीर बढ़ता है, इसका मतलब होता है कि आपका जो रुपी है ना वो अप्रिशिएट करेगा। क्या ये बात सही है? बिल्कुल सही है। नीर बढ़ना रीर बढ़ना यही तो शो करता है कि आपका रुपया अप्रिशिएट हो रहा है। दूसरा कह रहा है इंक्रीज इन रीर, ये इंडिकेट करता है इंप्रूवमेंट इन ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस। देखो ट्रेड के अंदर कॉम्पिटिटिव आप कब होंगे? जब आपके एक्सपोर्ट बढ़ेंगे। एक्सपोर्ट कब बढ़ते हैं? जब रुपया नीचे जाता है। क्या रीर बढ़ने का मतलब रुपया नीचे जाना होता है? बिल्कुल गलत। रीर बढ़ने का मतलब होता है आपका रुपया ऊपर जा रहा है, वो अप्रिशिएट कर रहा है। तो ये बात आपकी गलत हो जाएगी। तीसरा कह रहा है अगर हम बात करें, अगर मान लो महंगाई है, तो उसकी वजह से क्या होगा, उसकी वजह से आपके नीर और रीर के बीच के जो फर्क है ना वो बढ़ता जाएगा। बिल्कुल ठीक बात है, आपके नीर और रीर में फ़र्क होता क्या है, यही तो फ़र्क होता है कि महंगाई कितनी है, और अगर महंगाई बढ़ती रहेगी तो कहीं ना कहीं नीर और रीर के बीच का जो फ़र्क है वो भी बढ़ता रहेगा। दरअसल में यहाँ पे ना आपके स्टेटमेंट कौन से ठीक है, one and three only option यहाँ पे करेक्ट बन जाएगा। ठीक है, चलते हैं आगे, एक क्वेश्चन और ट्राई करते हैं। यहाँ देखो यूपीएससी ने 2012 में पूछा, यहाँ पूछ रहा है कि आपका जो किसी भी करेंसी का जो प्राइस होता है इंटरनेशनल मार्केट के अंदर वो कौन तय करता है? कौन तय करता है भैया? क्या वर्ल्ड बैंक तय करता है? बिल्कुल गलत बात है, वर्ल्ड बैंक की तो बात ही नहीं है। यहाँ पे बात किसकी हो रही है? बात हो रही है कि आपकी गुड्स वगैरह की डिमांड कैसी है और कहाँ पे कितनी वहाँ पे स्टेबिलिटी है। पहला बिल्कुल गलत है और आपका सेकंड एंड थर्ड करेक्ट है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे आपका आंसर बन जाएगा। तो दोस्तों एक काम करते हैं, आज के सेशन को हम यहीं तक रखते हैं। एक छोटे मोटे कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता था, बट ना मेरा थोड़ा उतना मैं अच्छा फील कर नहीं पा रहा हूँ, गला थोड़ा मेरा ख़राब हो गया है, ठीक है। तो जो बिल्कुल 10-15 मिनट के कॉन्सेप्ट है कुछ छोटे मोटे, वो मैं आपको अगले चैप्टर के अंदर इसको कवर करवा दूंगा, बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। मोस्ट ऑफ द इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स थे वो हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, पिछले चैप्टर्स के अंदर भी कुछ कवर किया था, थोड़ा इस चैप्टर के अंदर हमने कवर कर लिया, बस माइनर से कुछ टॉपिक्स हैं उनको मैं नेक्स्ट चैप्टर के साथ जब हम डब्ल्यू टी ओ पढ़ेंगे ना, आई थिंक अगला चैप्टर आपका डब्ल्यू टी ओ ही है, तो वहाँ पर मैं आपको, हाँ बिल्कुल इंटरनेशनल इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन आपका नेक्स्ट चैप्टर है, तो वहाँ पर आपको मैं डब्ल्यू टी ओ के साथ उनका लिंकेज भी है, तो वहाँ पर मैं सारे वो टॉपिक अकॉर्डिंगली डिस्कस कर दूंगा, क्योंकि दोनों को आप साथ में समझोगे तो और भी अच्छे से आप इन चीज़ों को समझ पाओगे। ठीक है दोस्तों, तो ये थी आज की डिस्कशन। आई होप आपको आज का लेक्चर बहुत अच्छे से आपको समझ आया होगा एंड आइडिया लगा होगा कि इन सभी चीज़ों का आखिर अर्थ क्या होता है, डेप्रिसिएशन, एप्रिसिएशन एंड कहीं ना कहीं इन सभी चीज़ों की मदद से हम किस तरह से सारी चीज़ें यहाँ पे सीख सकते हैं और हमारा एक्सटर्नल सेक्टर क्या है, इन सभी चीज़ों का आपको एक आइडिया भी लगा होगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर के अंदर बहुत ही जल्द। इसी तरह से आप भी अपने एंड पे हार्डवर्क करते रहिए। Good bye and good luck.